Yes, we are live. Voice confirm कर दीजिए भाई, आवाज आ रही, क्विकली बता दो। हाँ जी जी, welcome welcome welcome, good evening good evening all of you, good evening. कैसे हैं आप लोग और तैयारी कैसी है आपकी, थोड़ा सा आप बता दीजिए भाई। जी हाँ जी, चलिए, और थम्स अप कर दीजिए भाई, सारी चीज़ें क्लियर हैं तो क्विकली बता दो, मतलब सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से सही हैं कि नहीं ये बता दो, वही फाइनल। चलिए तो सेशन करते हैं स्टार्ट। और जैसा कि थंबनेल और टाइटल दोनों में आपने चेक कर ही लिया है कि आज का सेशन हमारा किस टॉपिक पर रहने वाला है, क्लियर? तो जितने भी स्टूडेंट भाई लाइव आ गए, ठीक है, तो अपना प्रेजेंट शो कर दीजिए कि सर हमने लाइव ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। चलिए, तो ज्वाइन करने का तरीका आप सभी को पता है कैसे करना है, यानी आप अपना कमेंट बॉक्स में हेलो हाय गुड इवनिंग जो आप लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। तो अच्छे हैं हम, आप कैसे हैं? इस बार थकान बहुत हो रही है शरीर की। चलिए तो सेशन करते हैं भाई स्टार्ट। और आज का टॉपिक है हमारा Computer Fundamental, जैसा कि आपका फेवरेट है, मेरा फेवरेट, मैं घर आ चुका हूँ। ms office मुझे सबसे अच्छा लगता है और काफ़ी स्टूडेंट को फंडामेंटल अच्छा लगता है, लेकिन फंडामेंटल बेसिक थ्योरी होती है, याद ही करनी होती है, कोई और तरीका नहीं होता। चलिए जी जी बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी, नहीं कुछ तो होना पड़ता है भाई, जब हम खुश होंगे तभी तो आप होंगे, अदरवाइज मैं ही मासूम सा चेहरा लेके आ जाऊं तो आप खुद कहोगे सर आज दुखी, अच्छा नहीं लगता ना, हंसते रहो। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक। चलिए तो मैं पहले समझा देता हूँ कि आज के सेशन में होगा क्या। वैसे तो आप सभी को पता है ms office अच्छा लगता है, हाँ ms office इजीली अच्छा लगता है ना, क्योंकि सारी चीजें आपको भी प्रैक्टिकल दिखा सकते हैं कि हाँ ऐसा होता है। इसमें तो बोलना पड़ेगा कि ऐसा पढ़ा था, ऐसा फैक्ट है, तो आपको भी मानना पड़ेगा, मुझे बताना पड़ेगा, ये चीज है थोड़ी सी, ठीक है ना। ठीक है भाई, ठीक है ठीक है, आपकी मेहरबानी है भाई जो हो जाए, ठीक है ना, ठीक है चलो।
हाँ टेंशन होती है ना तो नहीं, तब तो थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता, मानता हूँ। ठीक है, चलिए तो आज का सेशन है महा रिवीजन का सेशन नंबर टू। ठीक है, जिन्होंने सेशन नंबर फर्स्ट नहीं देखा भाई प्लीज जाके जरूर देखिएगा, क्योंकि पहले सेशन में हमने एक ऐसा टॉपिक डिस्कस किया है। सही बात है भाई, सही बात है। चलिए, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, कॉम्प्लीमेंट, ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है। चलो तो आज है फंडामेंटल, अकेला फंडामेंटल नहीं है आज, आज फंडामेंटल के साथ साथ फंडामेंटल में जो आपके टाइप्स हैं, Generation है, इनके साथ साथ पेरिफेरल और मेमोरी को भी कंप्लीट करेंगे। क्यों? क्योंकि जब हम कंप्यूटर के कंपोनेंट की बात करते हैं तो वहां से ही निकलता है ये दोनों टॉपिक, इसीलिए हमने इस पर भी काम करना है। अब एजेंडा क्या है इस महा रिवीजन का, यानी वन शॉट में हम सारे कॉन्सेप्ट को समझते हैं और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं, साथ ही साथ में एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन बन सकते हैं उन सारे क्वेश्चन पर नजर डालते हैं। काफी लोग कहते हैं सर आप प्रीवियस करा रहे हो, अरे भाई एक्सपेक्टेड मैं मॉक टेस्ट में भर भर के दे रहा हूं, तो यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसीलिए मैं करा रहा हूँ। और प्रीवियस ईयर ऐसे नहीं है भाई कि मैं सारे प्रीवियस ईयर, भाई हर फेज के क्वेश्चन हैं। और मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है कि आपके आने वाला जो पेपर रहता है ना, उसका फेस प्रीवियस पेपर से ही आता है। तो मैं अपना फेस क्यों दूं, जो पेपर में आ रहा वही आपको चाहिए, वही मैं दे रहा हूं। तो जब आप संतुष्ट हो मेरा काम तो सफिशियंट है सारी चीजें। बट कुछ लोग मैसेज करते हैं ना तो उनकी संतुष्टि के लिए जरूरी है, इसलिए मैंने क्लियर लिख लिया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ हम उन आने वाले पेपर का फेस समझेंगे कि आने वाले पेपर में कैसे हमारे क्वेश्चन रिलेट करने वाले हैं। क्लियर? और हाँ, एक चीज और बता दूं कि ये महा रिवीजन का सेशन नंबर टू है। इससे पहले एक सेशन ऑलरेडी हम कर चुके हैं। जो आज पहली बार आए उस सेशन को जरूर देखें। क्यों? क्योंकि वो एक ऐसा सेशन है जो बीस से बाईस क्वेश्चन का वेटेज रखेगा आपके पेपर में, तो काफी अच्छा वेटेज है। और साथ ही साथ में उससे पहले भी मैंने एक सेशन लिया था जो कल के सेशन, जो मॉक मतलब महा रिवीजन सेशन नंबर वन है, उसका वेस प्रीवियस, यानी जिसका प्रीवियस सेशन मतलब after sorry M S office का मेगा किया था, वहीं से निकल के आया था सारी चीजें। चलिए तो फिर ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा सेशन करते हैं स्टार्ट। हाँ जी चलिए, तो बिल्कुल भाई आप मुझ पर विश्वास किया है ना, तो जो मैं करा रहा हूँ पूरी तरीके से सही है। और आपको लगता है जरा सा भी संकोच और डाउट हो ना, तो तुरंत अपना डाउट क्लियर जरूर कर लेना भाई, ठीक है। तो क्या ऐसा मत अपने मन में बहम, मतलब जो होता है ना एक बहम ले लेके मत बैठना, अदरवाइज गड़बड़ हो जाएगी आपके साथ। मेरे साथ तो कोई गड़बड़ नहीं होगी, मुझे कोई परेशानी नहीं है, ठीक है ना।
मैं तो सारी चीजें करा ही रहा हूँ और आपको करनी है। चलिए तो पहले पीडीएफ ओपन करते हैं। मैंने क्लियर लिख दिया है कि महा रिवीजन सेशन टू में कंप्यूटर फंडामेंटल्स के अंदर हम Generation, टाइप्स, आर्किटेक्चर और Peripheral Device और मेमोरी, ये टॉपिक्स के क्वेश्चंस का फेस देखने वाले हैं। क्लियर? और हर Type से मैंने क्वेश्चंस रखे हैं, जैसे कल किए थे ना वैसे ही क्वेश्चन का फेस आने वाले, जैसे क्वेश्चन बढ़ता जाएगा चेंज होता चला जाएगा। और क्लास स्टार्ट करने से पहले एक चीज और बता दूं कि अगर आपको सेशन अच्छा लगे तो भाई लाइक कर देना, अभी मत करना, बाद में कर देना जब अच्छा लगे, नहीं लगे तो कोई दिक्कत नहीं। और नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बाकी आपकी चॉइस है करना क्या चाहते हैं, ठीक है। और एक चीज और कि अकेला मैं ही नहीं बोलूंगा, आपको कमेंट बॉक्स में जो मैं पूछूं ना, गलत सही जो आपको आता है ना, उसे आप कमेंट बॉक्स में लिख जरूर देना, वो मैं बताऊंगा सही है कि गलत है, बट आपको अपना काम कर देना। जब आप अपना काम कर दोगे तो पेपर अपना काम कर देगा, लेकिन आप तो करिए, आप बढ़िए तो आगे। जब मैं बढ़ रहा हूं तो आप क्यों नहीं बढ़ रहे, सही है ना। चलिए तो सेशन स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और आंसर आना स्टार्ट हो गया। आंसर का मेथड आप सभी को पता है कि क्वेश्चन नंबर के साथ हमें ऑप्शन लिखना होता है, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन है, which of the following is the period of the fourth generation of the computer, यानी कंप्यूटर की जो फोर्थ Generation का जो समय है वो क्या है। ये क्वेश्चन का कल स्टूडेंट कह रहे थे सर आप स्टार नहीं कर रहे, स्टार नहीं कर रहे, तो भी आज मैं स्टार करूंगा और डबल स्टार करूंगा। इस क्वेश्चन को आप डबल ट्रिपल जितने स्टार करना चाहो कर जरूर लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके पेपर में एज अ कॉपी पेस्ट मिले। ये प्रीवियस ईयर का है, लेकिन मिलेगा कैसे ये मैं आपको बताने वाला हूं, कैसे मिलेगा ये साथ ही साथ हर क्वेश्चन के साथ देखने वाले हैं। क्लियर? चलिए तो अगर मैं समय की बात करूं तो फर्स्ट ऑप्शन का जो समय है जो वो आपका Generation वन का है, यानी फर्स्ट Generation की बात करें, पहले Generation का आपका, जैसे अगर आप फर्स्ट Generation को थोड़ा सा ध्यान से देखो तो फर्स्ट Generation फर्स्ट Generation का समय दिस ये है, सेकंड Generation का समय this, third generation का समय दिस और फोर्थ Generation का समय this. Option number fourth is the correct answer. Clear? तो आप जरूर लिख लेना। और नाइनटीन नाइनटीन एटीज के अब तक का जो समय है वो फिफ्थ Generation का है। क्लियर? तो यानी एक क्वेश्चन तो आपका पक्का हो गया एग्जाम में। बार बार मैं मल्टीपल क्वेश्चन इसी पे बेस देता रहूं तो मतलब नहीं है, एक क्वेश्चन कर लिया और <clears throat> उससे हमने लगभग पांच क्वेश्चन को बेस दे दिया, ठीक है ना। पांच क्वेश्चन समझ गए, यानी पांचों Generation का जो टाइम पीरियड है उस पर हमारा क्वेश्चन जरूर बनेगा। आपकी शिफ्ट में नहीं आया ना तो आपके दोस्त की में जरूर आएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, ये भी मोस्ट एक्सपेक्टेड। जब हम Generation की बात करते हैं ना तो Generation में जो अगर आपने मुझसे पढ़ा है ना तो मैं सबसे पहले टाइम पीरियड के साथ जाता हूँ, फिर उसकी टेक्नोलॉजी, फिर उसका लैंग्वेज, फिर उसका मेमोरी, फिर उसकी स्पीड और जो इम्पोर्टेंट डिवाइस। इस प्रकार से मैंने जो Generation का टॉपिक है उसे एक्सप्लेन किया है। मतलब थ्योरी में नहीं, बुलेट पॉइंट पे हमने की पॉइंट में चीजों को समझा है, जो कि ज्यादा आसान होता है समझने और याद रखने के लिए। चलिए तो थर्ड Generation कंप्यूटर में जो टेक्नोलॉजी थी वो कौन सी थी ये आपको बताना। टेक्नोलॉजी का जैसा कि आप सभी को पता है कि चाहे तो अभी रिसेंटली का पेपर ले लो या कोई भी पहले का पेपर उठा लो, टेक्नोलॉजी पर क्वेश्चन कहीं ना कहीं ट्रेंड बन रहा है। टाइम पीरियड पर नहीं आया तो टेक्नोलॉजी पर जरूर आएगा, क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन, क्योंकि आपको भी पता है आपके एग्जाम में तीन लेवल के क्वेश्चन आते हैं, इजी, मॉडरेट और हार्ड। तो ये इजी मान के चलिए, तो इजी क्वेश्चन कैसे बनाएंगे भाई, ऐसे ही तो बनाएंगे, अलग से तो बना नहीं देंगे। क्लियर। चलिए तो आंसर आ रहा है थर्ड Generation की बात करें तो third generation option number second बता रहे हैं भाई, ठीक है। और अगर फर्स्ट Generation की बात करो तो वैक्यूम ट्यूब आता है। थर्ड Generation की बात करोगे तो आपका थर्ड Generation में दिस आ गया, सेकंड Generation में ये आ गया, और ये क्या लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, लार्ज यानी L S I C, L S I integration या एल एस I बोल सकते हैं, large scale integrated circuit, L S I, V L S I और यू एल एस I, ये तीन रहते हैं। क्लियर। तो ये भी आप ले सकते हो। फोर्थ Generation में आप, फोर्थ Generation का क्या है, फोर्थ Generation का कमेंट बॉक्स में एक बार पेस्ट कर दीजिए कि फोर्थ का क्या है और फिफ्थ का क्या है। क्लियर बता दोगे कि नहीं बता दोगे? फोर्थ का बता दीजिए, कैसे लिखोगे, ऐसे लिख देना भाई फोर्थ, फोर जी डैश और फाइव जी डैश, जो भी टेक्नोलॉजी है उसे आप कमेंट बॉक्स में बता दो। तो ये भी हमने लगभग लगभग पांच क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट हो गए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यानी अगर क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरह नहीं आया तो क्वेश्चन ऐसे आएगा, कैसे, in dash generation of computers integrated circuit were use, यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का कंप्यूटर की किस Generation में यूज हुआ। तो दोनों मेथड से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ऐसे ही आपको फर्स्ट क्वेश्चन को ध्यान रखना है, यानी जरूरी नहीं है कि कौन सी Generation का टाइम पीरियड का ऑप्शन रखते हैं, या फिर क्वेश्चन भी बना सकते हैं। ये सीपीसीटी का सच है भाई कि वो क्या करता है कि क्वेश्चन को कभी ऑप्शन, कभी ऑप्शन को क्वेश्चन बनाने में बड़ा माहिर है। तो आपको समझना होगा ये क्वेश्चन नंबर थर्ड मतलब सेकंड और थर्ड सेम क्वेश्चन है, सेम, लेकिन उन्होंने पूछा कैसे, ये आप देख सकते हैं भाई। यहाँ पे देखो सेम क्वेश्चन है लेकिन अलग अलग पेपर में आया है। अगर आप आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे कि यहाँ पे देखो थर्ड को उन्होंने क्या कर दिया, डैश कर दिया ये थर्ड वाले क्वेश्चन में, और आईसी पता है आपको यहाँ पे आईसी आया था, आईसी वर यूज, बताओ कुछ लैंग्वेज चेंज हुई? बिल्कुल भी नहीं। यही वो चीज है ना, तभी मैं कहता हूं कि अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर काम किया, काम का मतलब समझते हो ना, काफी लोग करते हैं कि उन्हें सॉल्व करते हैं, भाई सॉल्व तो आप कितने करोगे, एक सौ लगभग तीस से ऊपर को पेपर है, अब एक सौ तीस पेपर मुझे नहीं लगता आप कर पाओगे। तो इससे अच्छा तरीका है कि कोई भी पेपर उठा लो, और ज्यादा मेरा आइडिया ये होता है कि आप परसेंट, जैसे काफी स्टूडेंट इसमें जो क्लास ले रहे हैं, ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जिनका टारगेट नवंबर पेपर होगा, तो उनको क्या करना है, जैसे अभी सितंबर का पेपर होगा, चार पेपर आएंगे तो चारों पेपर को बेस बनाओ, उनके क्वेश्चन का बेस तैयार करो, फिर जुलाई से प्रैक्टिस करो, वहां पर देखो नए कॉन्सेप्ट कौन से लगे, फिर मार्च में जाओ, फिर दिसंबर में जाओ, अक्टूबर में जाओ, अगस्त में जाओ। अगर आप इतना बैक चलेगा तो मेरी, अगर मैं पर्सनली बताऊं कि आपको ना तो किसी टीचर की जरूरत है, ना किसी बुक की जरूरत है, ना किसी की जरूरत नहीं है, आप खुद ही एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो। ये कंप्यूटर नहीं, मैथ्स में, रीजनिंग में, सब में अप्लाई होगा ये फॉर्मूला, यानी सेल्फ भी कर सकते हो, बस आपको मेथड पता होना जरूरी है। क्लियर? चलिए तो समझ में आ गया, ये थर्ड Generation हो जाएगा, यानी option number third is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करते हैं। Which of the following is not a high level programming language. अब आप लोग बोलोगे सर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का सॉफ्टवेयर में आप कराते हो तो ज्यादा बेहतर होता, क्योंकि वहां प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से हम कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर डिजाइन करते हैं, और आपने फंडामेंटल में रखा क्यों? तो इसके पीछे रीजन है। रीजन ये है क्योंकि जब हमने कंप्यूटर की Generation पढ़ी थी तो Generation के अंदर आपने देखा था, <clears throat> सॉरी Generation के अंदर देखा था कि जब हमने क्लासिफिकेशन किया था तो हर Generation के आधार पर हमने लैंग्वेज को भी समझा था, इसीलिए लैंग्वेज को हम इसी में इंक्लूड कर लेते हैं, इसे सेपरेट पढ़ने की जरूरत नहीं होती। तो हाई लेवल की बात करें तो अब क्वेश्चन ये आता है कि हाई लेवल लैंग्वेज किस Generation में आई थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये मैं नहीं बताऊंगा, ये आप बताओगे, जिससे डिफाइन हो जाएगा कि आपको किस हद तक आपने चीजें पढ़ी हैं। तो हाई लेवल लैंग्वेज आपकी कौन सी नहीं है, तो नहीं है, जैसा कि option number fourth is the correct answer, जो कि मोस्ट ऑफ the student कर रहे हैं। लेकिन आपको बताना एक स्टेप आगे है कि फोर्थ Generation जो आपका ए डी ए लैंग्वेज है भाई, बिल्कुल से ए डी ए लैंग्वेज है हाई लेवल, लेकिन असेंबली नहीं है। अब क्वेश्चन ये है कि ये आपकी जो हाई लेवल लैंग्वेज है किस Generation में आई थी, जैसा कि आंसर आना स्टार्ट हो गया है, राज ने कर दिया है, लक्ष्मी ने भी किया है, बाकी आप भी करिए भाई, कहाँ पर हैं आप, मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूँ। हर्षिता जी, गौरव जी बिल्कुल, निशा ठीक है, ठीक है, ठीक है, असेंबली जी जी जी। फर्स्ट Generation कौन है, फर्स्ट वाले फर्स्ट में आई थी, <laughs> फर्स्ट में आई थी, वेरी गुड वेरी गुड, कैसे फर्स्ट में आई थी। चलिए तो लैंग्वेज की अगर मैं बात करूं तो लैंग्वेज मैं बता देता हूं कि फर्स्ट Generation में आपकी लो लेवल लैंग्वेज आई थी, लो लेवल लैंग्वेज जिसे हम मशीन लैंग्वेज बोलते हैं। और सेकंड Generation की अगर हम बात करें तो सेकंड में हमारी असेंबली थी, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ में है। थर्ड Generation की बात करें तो हाई लेवल लैंग्वेज है। अगर हम फोर जी की बात करें, फोर्थ Generation की, तो हमारी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज और फाइव जी की बात करें फिफ्थ Generation की, तो हमारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उस पर काम करने वाली उस पर काम करने वाली लैंग्वेज है ए आई वाली। क्लियर? तो ये जनरल लैंग्वेज का क्लासिफिकेशन है, मैंने आपको बता दिया, कोई भी पूछे आप आराम से लगा सकते हो। Last question, question number five की बात करें, यानी which of the following is a scripting language. Scripting, अब मैं आपसे पूछूं कि स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज किस Generation में आई थी, मतलब यहाँ पर आप खुद देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर लैंग्वेज के साथ साथ हमने उसकी Generation का क्वेश्चन भी कवर कर लिया है। क्लियर? तो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज आपका कौन सा है ये आपको बताना है। तो सी, सी प्लस फोर्टन, ये आपकी तीनों की तीनों, ये तीनों की तीनों आपकी हाई लेवल लैंग्वेज है, क्योंकि पर्ल है आपकी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। क्लियर? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अब अगर आपको दिख रहा दिख रहा हो कि स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज आपकी किस Generation में आई थी, तो आप बोलोगे सर फोर्थ Generation में आई थी, फोर्थ में। क्लियर? तो फिफ्थ Generation की लैंग्वेज कौन सी है, क्विकली कमेंट बॉक्स में ये भी बता दीजिए, जिससे हमारी लैंग्वेज वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर? फिफ्थ Generation की लैंग्वेज कौन सी है, एक मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता देता हूँ, प्रोलॉग है, ठीक है ना। आप बता दीजिए कि कौन सी और है, ये कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, जिससे कंफर्म हो जाएगा कि आपने चीजें सही पढ़ी हैं। क्लियर? मैं अपना फोटो थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ज्यादा बड़ा चेहरा बैठ रहा है, मतलब बैठ का मतलब समझ रहे हैं ना, आपका फोकस चेहरे पे ज्यादा है, कंटेंट पे कम है, चेहरे से कोई फर्क नहीं पड़ता। ए आई प्रोलॉग ठीक है, आर्टिफिशियल वाली तो बता दी, सी प्लस प्लस कैसे हो जाएगा भाई, प्रोलॉग है ठीक है, जैसे प्रोग्रामिंग ठीक है। बाकी बताइए, बाकी भाई, बाकी नेचुरल लैंग्वेज जी, पाइथन जी, स्क्रिप्टिंग है भाई, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, वेरी गुड वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? Which of the following is not use with regards to I C. I C के संबंध में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग नहीं होता? मतलब आईसी पढ़ा है, आईसी आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट, तो आईसी के लिए हम किसका यूज नहीं करते जी? तो अगर आईसी पढ़ा है, आईसी पढ़ने से आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी, का यूज नहीं। Small scale integration, medium scale integration, very large scale integration, लेकिन पीएसआई नहीं पढ़ा था आपने, पीएसआई पढ़ा है। ऑप्शन नंबर कौन सा लगाओगे सिक्स का? सिक्स का कौन सा लगाओगे भाई, क्विकली बता दो। पीएसआई बता रहे हैं स्टूडेंट भाई, आप क्या बता रहे हो? आप अपना आंसर करिए। स्टूडेंट तो पीएसआई बता रहे हैं, तो आप सभी को पता है एसएसआई का मतलब होता है स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, उससे बड़ा होता है हमारा जैसे एम, एम मतलब मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, फिर उससे बड़ा होता है लार्ज, जिसे एलएसआई बोलते हैं, लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और <clears throat> उससे बड़ा होता है वेरी लार्ज, जिसे वीएलएसआई बोलते हैं, उससे भी बड़ा होता है यूएलएसआई, जिसे अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन बोला जाता है। क्लियर? मतलब आईसी में कुछ ट्रांजिस्टर होते हैं जिसे हम जिसे हम एसएसआई बोलते हैं। एसएसआई जैसे जैसे हमारे ट्रांजिस्टर के ट्रांजिस्टर की संख्या बढ़ती गई वैसे वैसे हमने इसका नाम चेंज करते गए। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दूं कि अगर हंड्रेड मतलब हंड्रेड ट्रांजिस्टर अगर ऑन अ चिप में आते हैं तो उसे हम एमएसआई बोलते हैं। क्या? एमएसआई, जिसे एमएसआई मतलब मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है। लार्ज में जाओगे तो थाउजेंड चला जाएगा। इसीलिए क्वेश्चन भी आया था कि जो हमारा फोर्थ Generation का जो लार्ज स्केल इंटीग्रेशन है, फोर्थ Generation में जो नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर हैं तो लगभग लगभग थाउजेंड प्लस होते हैं, थाउजेंड। क्लियर? क्योंकि वहां पर वीएलएसआई का यूज होता है। जब हंड्रेड एमएसआई में है तो लगभग हजार हमारा एलएसआई में होगा, समझ रहे हो ना। एस एसएसआई मतलब स्मॉल इंटीग्रेशन, स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, और इसमें लगभग कुछ ही ट्रांजिस्टर होते हैं। लेकिन अगर हम थाउजेंड में हंड्रेड में चले जाएं तो एम एस आई चला जाता है, मतलब मीडियम स्केल इंटीग्रेशन। और अगर मतलब थाउजेंड में चले जाएं तो large scale integration, very large में हमारा थाउजेंड प्लस हो जाता है और उससे भी बड़ा होता है यू एल एस आई, जिसे अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन बोलते हैं। क्लियर? यानी जो आई सी बना होता है, आई सी हमारा ट्रांजिस्टर से बना होता है। क्लियर? और जैसे जैसे नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर हम बढ़ाते जाते हैं हमारे आई सी का नाम चेंज होता रहता है, जिसे हम S S I, M S I और S S I, L S, M S I, L S I, V L S, V L S I और यू एल एस आई। ठीक है ना, ये टर्म ध्यान रखना क्योंकि ये मैंने स्टेप में आपको बता दिए। तो इसका आंसर हो जाएगा option number second is the correct answer. Question number seven की बात करें, which of the following would not be considered as a portable computer, यानी पोर्टेबल कंप्यूटर के रूप में कंसीडर नहीं होता है। तो desktop, notebook computer, personal digital assistant और टैबलेट। तो डेस्कटॉप आप सभी को पता है जो हमारा पीसी होता है वो पोर्टेबल डिवाइस नहीं होता। बाकी अगर आप पीडीए की बात करें, टैबलेट की बात करें, नोटबुक कंप्यूटर की बात करें, ये सभी को आप पोर्टेबल फॉर्म में ले जा सकते हो। तो यहाँ तक हमारा अगर क्वेश्चन नंबर सिक्स तक हम जाते हैं तो हमने Generation को पूरी तरीके से फिनिश कर लिया। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, काफी स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, जो क्वेश्चन मैं यहाँ पर दे रहा हूँ ना, उन्हीं क्वेश्चन को ध्यान से समझना है। आज आपको अपनी नोटबुक में पॉइंट भी लिखने हैं, जैसे मैंने S S I, M S I और L S I, V L S I, U L S I को बताया, ये आप स्टेप बाय स्टेप आपको नोट करने होंगे। नोट करोगे क्योंकि जो मैं बोल रहा हूँ ना वो भी अपने आप में क्वेश्चन जनरेट होता है। क्लियर? तो ये चीज आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हो जाएगा option number first. Next question, question number eight की बात करें, which of the following is smallest size, मतलब साइज में छोटा कौन सा है? तो पीडीए सभी को पता है सबसे छोटा होता है, नोटबुक। बाकी मतलब जो हमारे ऑप्शन थे, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सेवन के सेम वही क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन का फॉर्मेशन चेंज कर दिया है। वहां पर पोर्टेबल पूछा था, यहाँ पर सबसे छोटा पूछा है, तो सबसे छोटा पीडीए होता है। I think आपको सभी को पता होगा। Option number first is the correct answer. Clear? क्योंकि फर्स्ट ही होगा। पीडीए जानते हो, पीडीए मतलब पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट होता है। क्लियर? आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, कंप्यूटर पर ध्वनि उत्पन्न करने के लिए डैश एक एक्सपेंशन कार्ड जिसे आईसी बोलते हैं, इसे आप स्पीकर हेडफोन के माध्यम से सुना जा सकता है। मुझे नहीं लगता कि एक सिंगल स्टूडेंट को इसमें डाउट हो, यानी ऐसा कौन सा कार्ड है या ऐसा कौन सा कार्ड ही ऑप्शन में है जो हमारे साउंड को परमिशन देता है, चाहे तो आप इनपुट कर रहे हो चाहे आउटपुट कर रहे हो। तो जैसा कि आप सभी को पता है वो हमारा साउंड कार्ड होता है।
ग्राफिक की बात करें, मतलब वीडियो की बात करें, इमेज की बात करें, तो हमारा ग्राफिक कार्ड होता है जो हमारे रेफरेंस रेट को कहीं ना कहीं बहुत अच्छा बनाता है। बाकी एन आई सी की बात करें, एन आई सी एन आई सी आप सभी को पता है, जब इंटरनेट की कनेक्टिविटी चाहिए तब कहीं ना कहीं एन आई सी की हमें जरूरत पड़ती है। तो बेसिक यूज है इनके, अगर बेसिक पता होगा तो क्वेश्चन एलिमिनेशन से आराम से कर जाओगे। Last question, question number ten की बात करें, which of the following is part of the C P U, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ध्यान रखना, जैसे कल के सेशन में हमने ms office में वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और साथ साथ में उनके फाइल एक्सटेंशन को भी समझने का प्रयास किया, ऐसे ही आज के सेशन में हमारा जो हमारे सेशन है, चाहे फंडामेंटल पेरिफेरल मेमोरी है, उसमें एक टॉपिक और कंसीडर मैंने किया है जिसका नाम है फुल फॉर्म, क्योंकि फुल फॉर्म यहीं से जनरेट होगी, क्योंकि फुल फॉर्म का अपना खुद का टॉपिक नहीं होता, ये सारे टॉपिक से क्वेश्चन निकल के आते हैं। क्लियर? तो यहाँ से वो टॉपिक भी कंप्लीट करेंगे। तो सेंट्रल जो मैं टर्म बोलूं उनका फुल फॉर्म भी जब मैं पूछूं आपको जरूर बताना। जैसे मैंने एस एस आई बताया, तो एस एस आई का मतलब क्या होता है, स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन। तो ये अपने आप में एक नया क्वेश्चन जनरेट हो गया। यस, क्या है सी पी यू का पार्ट है, सी पी यू का पार्ट सभी ने बताया, option number third is the correct answer, बिल्कुल सही है। लेकिन एक छोटा सा सवाल आपसे और है, आपको कमेंट बॉक्स में बता दोगे तो मैं ये कंफर्म, ये मतलब अपने आप में सुरक्षित कर लूंगा कि हाँ ये आप तक मतलब आपको आता है। जैसे अगर मैं बोलूं कि सी पी यू का पार्ट आपने ए एल यू बताया ऑप्शन में, आपको पता है कि सर सी यू होता है, सी यू होता है, ठीक है। अब बाकी और कौन से होते हैं, जैसे मैं एक और बता दूं कि रजिस्टर्ड होता है। तीन मैंने Type आपको बता दी कि जो सी पी यू के पार्ट होते हैं सी यू, ए एल you, registered. बाकी और कौन से होते हैं वो आप कमेंट बॉक्स में बता दोगे तो मैं संतुष्ट हो जाऊंगा कि हाँ आपने सी पी यू के बारे में प्रॉपर तरीके से स्टडी की है। नहीं की है तो उसे भी देखेंगे, दृष्टि डालेंगे भाई करना क्या है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें, माइक्रो प्रोसेसर और मेमोरी और इंपोर्टेंट कंपोनेंट ऑफ, हमारे माइक्रो प्रोसेसर मेमोरी किसके कंपोनेंट है? आउटपुट डिवाइस, इनपुट, ये तो बात गलत है, ना तो आउटपुट है ना इनपुट है, दोनों ऑप्शन आ रहा है। डेस्कटॉप है बिल्कुल ही सिस्टम यूनिट का पार्ट है। अगर आप जब भी क्वेश्चन, एक चीज ध्यान रखना कि जब आप पेपर में बैठो एक चीज हमेशा माइंड में सेट कर लो, अगर आप पेपर लगा रहे हो, मॉक टेस्ट लगा रहे हो, टॉपिक वाइज कुछ लगा रहे हो, कुछ भी लगा रहे हो, अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो पहली बार में उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का प्रयास बिल्कुल ना करें, उसे सेकंड साइकिल में रखें, लेकिन उसके साथ आपको मार्क रिव्यू करना पड़ेगा। जब आप सेकंड टाइम में आओगे तो कम से कम उस क्वेश्चन को आइडेंटिफाई तो कर पाओगे कौन सा क्वेश्चन आपने मार्क रिव्यू के लिए लगाया था।
मेमोरी यूनिट, कंट्रोल यूनिट, ठीक है, मेमोरी यूनिट, हाँ मेमोरी यूनिट बोला है तो काफी हद तक मतलब मान लेता हूँ, ठीक है। मेमोरी जैसे मैं बता देता हूँ, अगर आप सीपीयू के पार्ट लिखना चाहते हो तो लिख लीजिए भाई। सीपीयू के पार्ट में आपका यू आता है, ए एल यू आता है, रजिस्टर, ये आपने सभी ने पढ़े होंगे। इसके अलावा कैश जो मेमोरी होती है हमारी, वो भी हमारे सीपीयू का पार्ट होता है। बसेस होती हैं, क्लॉक्स होती हैं, ये सारे हमारे सीपीयू के ही पार्ट होते हैं। क्लियर? तो आप लिखना चाहो तो लिख लेना, नहीं आप इतना याद कर ले तो सफिशिएंट। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं। डैश सभी कंपोनेंट को जोड़ता है, इनपुट आउटपुट डिवाइस को सिस्टम यूनिट के साथ कम्युनिकेट करने की परमिशन देता है। तो मॉनिटर, माउस, रैम का कोई काम नहीं है। आप सभी को देखते ही क्वेश्चन का आंसर, जब आपने क्वेश्चन पढ़ा, अगर आप ऑप्शन पे एक नजर भी डालते हो तुरंत आपको आंसर दिख रहा है, sir motherboard is the correct answer. Motherboard वो हमारा एक कनेक्टिविटी मेथड होता है जहां पर सारे के सारे डिवाइस, सारे के सारे कंपोनेंट आपस में कम्युनिकेट करने की परमिशन देते हैं, क्योंकि ये यहाँ पर ही कनेक्ट रहते हैं। Last question, question number thirteen की बात करते हैं। Which of the following the most powerful of the of all computer, सबसे मतलब सभी कंप्यूटर में सबसे पावरफुल कौन सा है? आप क्वेश्चन आ गया Type ऑफ कंप्यूटर के ऊपर, तो माइक्रो, मिनी, सुपर और मेन फ्रेम, क्विकली बता दीजिए। वेरी इजी क्वेश्चन, लेकिन आप सोच रहे हो उतना आसान नहीं है कि मैं आपसे क्वेश्चन जरूर पूछूंगा। क्लियर? तो वो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। सुपर आ रहा है, बिल्कुल सही है। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि इन चारों में से इन चारों में से सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा होता है? सिंगल यूजर, सिंगल, समझ गया क्वेश्चन? सिंगल यूजर हमारा कंप्यूटर कौन सा होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं, कंप्यूटर कौन सा होता है, ये आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। ऐसे लिखना है, एस लिखना और आगे, और मल्टी लिखना चाहते हो तो मल्टी भी लिख देना, ये आपकी मतलब वो महानता होगी कि आप दोनों बता दोगे। क्लियर ना? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं। Which of the following is a type of computer generally known as large size and storage and uh, processing power and uh, use for large scale computing? बड़े लेवल पे काम करता, बड़े लेवल पे जी। तो पीडीए तो नहीं करता, मिनी भी नहीं करता, मैक्रो बिल्कुल नहीं करेगा, एक ही ऑप्शन बचा, माइक्रो होता है सिंगल यूजर, बिल्कुल सही है, सिंगल यूजर माइक्रो होता है। क्लियर?
चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिए। माइक्रो मेन फ्रेम, बिल्कुल सही है। Option number second is the correct answer. Very easy, very easy. Question number fifteen की बात करें, निम्नलिखित में से मुख्य ऑफिस और घर में उपयोग किया जाने वाला सिंगल यूजर कंप्यूटर कौन सा है, जो हमारे कंप्यूटर में यूज होता है, हमारे घरों में यूज होता है। जो मैंने क्वेश्चन पूछा ना उसका आंसर आपको यहाँ मिल क्लियर। आपको डरने वाली बात नहीं, मैंने हर क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर रखा है, हर क्वेश्चन का आंसर रखा है। क्लियर। पर जो कंप्यूटर हमारे ऑफिस और हमारे घर में यूज होता है वो सिंगल यूजर होता है, ये भी बता दिया है भाई, तो बता दो। अब काफी स्टूडेंट कह रहे थे सिंगल में मिनी भी आता है, माइक्रो, दोनों ऑप्शन कर रहे थे, दोनों कर रहे थे। अब बताओ भाई कौन सा होगा, अब बता दो। बस कहना इतना आसान थोड़ी है क्वेश्चन जो मैं पूछ रहा हूँ, आप सोच रहे हैं। हाँ, फंडामेंटल आपने बहुत ज्यादा पढ़ा है ऐसा मुझे अनुमान है, शायद। ठीक है, चलिए तो क्या आ रहा है आंसर? मिनी नहीं होगा, माइक्रो होगा। Micro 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 micro, fifteen का माइक्रो होना चाहिए, क्योंकि माइक्रो हमारा क्या होता है, ये सिंगल यूजर होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी is the, हाँ घरों में हमारे मिनी भी होता है, ऐसा नहीं, सिंगल यूजर माइक्रो के साथ चले। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें, to manage and increase the performance of graphics which of the following is used among with the C के साथ यूज किया जाता है, जिससे हमारे ग्राफिक की परफॉर्मेंस और उस मतलब इंक्रीज होती है और उसको मैनेज करने का काम करता है। ठीक है, तो ए एल यू का काम सी पी यू, सी पी यू और साउंड कार्ड का तो कोई संबंध है ही नहीं। तो मैथ्स का प्रोसेसर, मैथ्स का और ये ग्राफिक्स से कोई रिलेशन नहीं है। ए एल यू से बढ़ता है या जी पी यू से बढ़ता है, ये आप बता दीजिए। तो अगर थोड़ा सा भी माइंड लगाओगे, थोड़ा सा, थोड़े से भी आपका काम हो जाएगा, ज़्यादा लगाने की लगी जरूरत नहीं। पी डी एफ नहीं, लोकेन पहले पढ़ लीजिए, मैं पी डी एफ की चर्चा भी करूंगा, आप घबरा क्यों नहीं हो, ठीक है ना, घबराओ मत, घबराओगे तो कैसे काम चलेगा भाई। तो ए एल यू नहीं होगा, जी पी यू होगा। क्विकली जी पी यू का फुल फॉर्म जरूर लिख दीजिएगा अगर आपको पता है ना, तो यू का फुल फॉर्म क्या होता है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए, yes, option option number C is the correct answer. Question number seventeen की बात करें, निम्नलिखित में से हार्डवेयर कंप्यूटर के इंटरनल कंपोनेंट, अंदर का पार्ट है, अंदर इंटरनल कंपोनेंट होता है, जी internal component, D V D C D internal component आप मदरबोर्ड है भाई। Option number B is the correct answer, ठीक है ना। चलिए, सी पी यू और memory use can be view from, जी मतलब आपका सी पी यू मेमोरी का यूज अगर आपको व्यू करना है कहाँ करोगे? My computer बिल्कुल नहीं, इंटरनेट एक्सप्लोरर बिल्कुल नहीं, विंडो एक्सप्लोरर बिल्कुल नहीं, एक ही ऑप्शन बचा टास्क मैनेजर। तो टास्क मैनेजर हम अपनी मेमोरी, अपना सी पी यू मेमोरी का यूजेस कितना किया है, सी पी यू स्पीड क्या चल रही है, कौन कौन से टास्क हैं, ये सारी चीजें विंडो टास्क मैनेजर में हम व्यू करा सकते हैं। अगर आप जानते हो तो विंडो टास्क मैनेजर को इनेबल करने की शॉर्टकट की क्या होती है ये कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। मैं बढ़ता हूं आगे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। Which part of the C P U perform add, subtract, divide, multiply and logic operation? Quickly बता दो, यानी जो आपका एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है, डिवीजन है, मल्टीप्लिकेशन है और लॉजिकल ऑपरेशन कौन करता है और वो सी पी यू का पार्ट होता है। तो पहले तो जो सी पी यू के पार्ट पढ़े थे, अगर आप उनको ध्यान से देखोगे तो रैम तो नहीं पढ़ा था, ये पूरी तरीके से अलग हो जाएगा। अब हमने अगर आपने पढ़ा है रजिस्टर, रजिस्टर स्टोरेज का काम करता है, स्टोरेज का। अगर आप ए एल यू और सी की बात करें तो सी यू हमारा कंट्रोलिंग का काम करेगा। ए एल यू के दो पार्ट हैं, ये हमारे दो ऑपरेशन करता है, कौन कौन से? ए मतलब अर्थमेटिकल, एल मतलब लॉजिकल। अब यहाँ पर दोनों हैं, दोनों कैसे है? क्योंकि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन और मल्टीप्लाई ये हमारे कैसे हैं? ये हमारे हैं अर्थ मतलब अर्थमेटिक। बाकी लॉजिकल की बात करें तो मेरा सवाल आपसे है कि लॉजिकल ऑपरेशन कौन से हैं, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि जो ए एल यू हमारे लॉजिकल ऑपरेशन करता है, अगर आपको उनका पता है, जैसे अर्थमेटिक में हमारा एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन और मल्टीप्लाई आ गया। अब अगर आपने लॉजिकल पढ़ा है ना तो लॉजिकल में कौन कौन से आते हैं ये कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। बाकी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी A L U arithmetical logical unit. Full form जरूर याद रखना, फुल फॉर्म यहीं से कंप्लीट होगा। Last question, question number twenty, क्योंकि इसी क्वेश्चन को आगे बढ़ा रहा है, मतलब मतलब कैसे क्वेश्चन चेंज होता है। जैसे यहाँ पे पूछ लिया लॉजिकल ऑपरेशन कौन करता है, तो सभी को पता है सर हमारा ए एल यू करता है, इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। क्लियर। डेटा जी, डेटा मतलब मतलब हमारा डेटा को जैसे कंप्रेस करना है, ट्रांसलेट करना है, या फिर जो हमारे लॉजिकल होते हैं जैसे और है, एंड है, ये हमारे लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं। क्लियर। जैसे हमारे एडिशन सब्ट्रैक्शन होता है, less than greater than, clear. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर की एक कार्यतम यानी फंक्शनल यूनिट है जो कि कंट्रोल करने के लिए विभिन्न मतलब विभिन्न कंट्रोल सिग्नल को क्या करता है, जनरेट करता है। तो जैसा कि आप अब अभी मैंने आपको बताया था कि जब कंट्रोलिंग की बात आएगी तब हमारा हम किसके साथ जाएंगे सर, तब हम जाएंगे सीपीयू के साथ। क्लियर? तो I think यहाँ से आपको क्वेश्चन का आंसर भी दिख रहा होगा। आंसर दिख रहा है तो क्विकली कमेंट बॉक्स में तुरंत आंसर कर दीजिए, जिससे आपका कंफर्म हो जाएगा कि हाँ आंसर कंफर्म है। क्योंकि यहाँ पर ए एल यू भी देख लिया, सी यू भी देख लिया, दोनों के क्वेश्चन देख लिए। अब बढ़ते हैं आगे। लास्ट आगे जाएंगे तो हमें मिलने वाला है the main aim of the of dash system is dispute dispute the heat from important device such as the C P U, graphic card and surrounding air. जी जी मतलब आपका जो uh, मुख्य कंपोनेंट होते हैं कंपोनेंट होते हैं कि हवा की वजह से गर्मी को नष्ट करता है। गर्मी बचते हो मतलब क्या होता है, जो हमारा सीपीयू ग्राफिक कार्ड की आ, जो हीट होती है उसको नष्ट करने का काम करता है। तो अगर आप रैम का तो कोई काम है नहीं, बाकी एयर कंडीशन हमारा सीपीयू में होता नहीं है। जैसा कि ऑप्शन अगर ये क्वेश्चन अभी I think recently exam में पूछा गया था। बाकी एस एम पी एस की बात करें, एस एम पी एस की बात करें तो एस एम पी एस का काम है ये पावर सप्लाई का काम करता है, पावर सप्लाई का काम करता है, ठीक है ना। तो पावर सप्लाई का ये काम करेगा। तो अब फिर आप लगाइए कि सीपीयू में हीट सिंक, हीट सिंक समझते हो, हीट सिंक जो सीपीयू के ऊपर लगा रहता है, एज अ फैन होता है। हाँ बिल्कुल, option number B is the correct answer, बिल्कुल सही है, option number B is the correct answer. Clear? आगे बढ़ते हैं। हीट सिंक कैसी होती, देखी कि नहीं देखी, एक बार यस करिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करते हैं। Which one of the following option is a component of computer central processing unit direct the operate of the processor? Ji yes बता दो, यानी ऐसा कौन सा कंपोनेंट है जो सीपीयू का पार्ट होता है वो डायरेक्ट हमारे प्रोसेसर को ऑपरेट करने का काम करता है। क्लियर? चलिए तो कमेंट बॉक्स में आंसर लिख दी, वही सारे ऑप्शन हैं जो पॉपुलर हैं। क्लियर? अब कंट्रोलिंग का ऑपरेशन को मतलब मेन देखा जाए कि हमारे सीपीयू को डायरेक्ट ऑपरेट करने की बात कर रहा है, यहाँ पर कोई ऑपरेशन की बात नहीं हो रही, ऑपरे, ऑपरेट करने की बात हो रही, वो भी प्रोसेसर को। तो आंसर चला जाएगा, मेमोरी यूनिट तो नहीं होगा क्योंकि इन दोनों में से ही होगा जो कि सीपीयू का मेन, क्योंकि यहाँ पे स्टोरेज की बात करें तब हम रजिस्टर्ड के साथ जाएंगे तो बाकी आंसर हो जाएगा सीयू, यानी ऑप्शन नंबर मेमोरी यूनिट कैसे लगा रहे भाई, मेमोरी यूनिट नहीं होगा, सीयू होगा। तो सीयू को हमने दो बेस पे आंसर देख लिया, या तो वो कंट्रोलिंग की बात करेगा, किसकी, या तो वो कंट्रोलिंग की बात करेगा या फिर हमारी बात कर रहा है कि वो किसी मतलब डायरेक्ट प्रोसेसर से कनेक्ट कर रहा है, डायरेक्ट प्रोसेसर जो ऑपरेट करेगा वो हमारा सीईओ होता है। आगे अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ते ही अब थोड़ा सा एग्जाम का मतलब क्वेश्चन का लेवल बढ़ाएंगे। लेवल कैसे, यानी which of the following registered keeps track of the instruction store in a program uh, program stored in a memory। जी, यानी निम्नलिखित में से कौन सा रजिस्टर्ड मेमोरी में स्टोर प्रोग्राम को स्टोर इंस्ट्रक्शन को ट्रैक रखता है? मतलब ट्रैक मतलब समझते हो, मतलब जो उनका एक ट्रैक कंप्लीट करके रखता है। जी, तो ये सारे के सारे ऑप्शन आपके इंडेक्स अपने ये तीनों यानी एक्यूमुलेटर, एड्रेस रजिस्टर्ड और प्रोग्राम काउंटर, अगर आप इन तीनों को देखोगे तो ये हमारे तीनों रजिस्टर्ड के Type होती हैं, रजिस्टर्ड के Type होती हैं। बाकी एड्रेस अगर रजिस्टर्ड की बात करें तो एड्रेस मतलब जो हमारे मेमोरी के लिए जो एड्रेस होल्ड करने की जो बात करता है वो हमारा एड्रेस रजिस्टर काम करता है। बाकी एक्यूमुलेटर की अगर हम बात करें तो एक्यूमुलेटर हमने पढ़ा था कि जो प्रोसेसर होता है, प्रोसेसर और हमारे रजिस्टर का उसको होल्ड करने मतलब कंट्रोल करने का काम करेगा और मतलब sorry processor sorry program counter जिसे हम पीसी के नाम से भी जानते हैं, प्रोग्राम काउंटर से पीसी के नाम से भी जानते हैं। प्रोग्राम काउंटर ही हमारा जो इंस्ट्रक्शन होते हैं उन्हें एग्जीक्यूट करने का काम करता है। तो यही वो पार्ट है सीपीयू का जो हमारे जो ट्रैक होते हैं उन इंस्ट्रक्शन के उनके एग्जीक्यूट करेगा और नेक्स्ट Generation नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन क्या है उसे फाइंड आउट करेगा। यानी प्रोग्राम काउंटर का काम क्या है, जो हमारे इंस्ट्रक्शन आ रहे हैं प्रोग्राम काउंटर करेगा, मतलब जो इंस्ट्रक्शन होते हैं उनके एड्रेस को होल्ड करने का काम करेगा प्रोग्राम काउंटर, जिसे पीसी के नाम से भी जाना जाता है। तो कभी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, कभी कुछ पूछते हैं, लेकिन पूछने का साथ ही साथ में एक चीज जरूर ध्यान रखना, कभी साइज पूछ लें कि कितने बिट्स तक ये एड्रेस को होल्ड करके रख सकता है। तो जो हमारा प्रोग्राम काउंटर होता है वो बारह बिट्स का यानी ट्वेल्व बिट्स को एड्रेस को होल्ड करके रखता है। बाकी अगर एक्यूमुलेटर और हमारा आई सॉरी I R, जिसे हम ऑप्शन नंबर इसमें अभी पूछा नहीं है, जिसे हम I R का मतलब होता है, आई मतलब होता है I for क्या और are for registered होता है, I for होता है इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, ठीक है ना। तो ये भी हमारा क्या करता है, ये भी सिक्सटीन बिट के एड्रेस को होल्ड करता है। तो मेन पार्ट माने जाते हैं, एक तो I R होता है, एक एक्यूमुलेटर होता है और पीसी होता है। पीसी मतलब प्रोग्राम काउंटर, ये किसका पार्ट है, हमारे रजिस्टर्ड का ही पार्ट है। तो ये थोड़ा सा आपको एडवांस तरीके से ध्यान रखना होगा, क्योंकि जब सेवन टू एट का क्वेश्चन आया तब आप फंसने के चांसेस रह जाते हैं। तो आपको आपको रखना क्या क्या याद है, आपको ऑप्शन नंबर ये तीनों ऑप्शन याद रखने हैं, साथ ही साथ में I R को और याद रखना। I R मतलब इंस्ट्रक्शन रजिस्टर्ड होता है, ये हमारे जो रजिस्टर्ड होता है, जो हमारा सीपीयू का पार्ट होता है, उसके ही सारे पार्ट होते हैं। क्लियर। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number third is the correct answer. Third ये हमारा जो प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन होते हैं उन इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने का काम करता है हमारा प्रोग्राम काउंटर ही। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की बात करें, यानी अर्थमेटिकल लॉजिक और हमारा control section, the purpose of the storage बता दूं। ए एल यू और जो हमारा सी यू है, मतलब कंट्रोलिंग जो सेक्शंस हैं उनको स्पेशल पर्पस से स्टोरेज का स्थान होता है, हम क्या कहते हैं बता दो। सिस्टम मोड ऑफ सप्लाई, ठीक तो आपके कितने ठीक है भाई, तो भाई आ, आप बहुत जी thank you. चलिए तो बता दो भाई क्या होगा आंसर। अभी मैंने बताया था कि जब कंट्रोलिंग की बात करें तो हम सी यू के साथ जाएंगे, ऑपरेशन की बात करें तो हम ए एल यू के साथ जाएंगे। ऑपरेशन मतलब ऑपरेट करने की, ऑपरेशन डायरेक्ट ऑपरेशन जो प्रोसेस मतलब प्रोसेसर के साथ कर रहा है वो हमारा सी यू में चला जाएगा। बाकी स्टोरेज की जब भी बात करेंगे तो मैंने बताया था स्टोरेज में हमारा रजिस्टर्ड ही होता है। क्लियर? तो आंसर हो जाएगा option number first is the, क्योंकि सी यू और एल यू ये हमारे सी पी यू के पार्ट हैं, तो यहाँ पर स्टोरेज सी पी यू के अंदर ही होगा, सी पी यू स्टोरेज के लिए हम रजिस्टर्ड का काम करते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की बात करते हैं, which device can understand the difference between data and program, यानी डेटा प्रोग्राम के बीच में जो डिफरेंस है वो कौन आइडेंटिफाई करता है। तो इनपुट नहीं करता, आउटपुट नहीं करता, ना हमारा मेमोरी करता। डेटा प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ माइक्रो प्रोसेसर ही करता है, तो यही हमारे एग्जीक्यूशन का काम करेगा। कौन सा प्रोग्राम है, कौन सा डेटा है, ये कौन आइडेंटिफाई करेगा, यही करता है। सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करें, which of the following is used by A L U to store intermediate result while executing computer program। जी बहुत अच्छा है। अब बोलो कि मुझे नहीं लगता आपको दिक्कत होगी। दिक्कत इसीलिए नहीं होगी क्योंकि ए एल यू में हमारे स्टोरेज की बात करेगा, वो भी इंटरमीडिएट रिजल्ट जो कि एग्जीक्यूशन के लिए, जो हमारे प्रोग्राम है उनको एग्जीक्यूशन के लिए काम कर रहा है। अब एग्जीक्यूशन के लिए अभी मैंने बताया था आपको, क्या बताया था, यहाँ पे पार्ट पढ़ो आपका सी पी यू के कौन से पार्ट है, मतलब सी पी यू में एक तो आपका ए एल यू के स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज में हमने रजिस्टर पढ़ा था, क्या रजिस्टर पढ़ा था। अब रजिस्टर तो ऑप्शन में है नहीं, रजिस्टर्ड ऑप्शन में, लेकिन रजिस्टर्ड का पार्ट तो है एक्यूमुलेटर, तो option number first is the correct answer. अगर इसका साइज पूछा जाए तो सिक्सटीन बिट होता है, कितना, सिक्सटीन बिट्स होता है, ध्यान रखना ये। क्लियर। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की, यानी dash rest of the computer hold the carry out of instruction. बता दो तो carry out of instruction, instruction को कैरी आउट करता है, कैरी आउट समझते हो मतलब रखने का काम करेगा, रखने का।
क्या होगा? प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन की बात करें तो मुझे नहीं लगता और ऑप्शन आपको दिखेंगे, एक ही ऑप्शन लग रहा है, option number third is the correct answer, ठीक है ना। Last question, question number twenty nine, the frequency at which a microprocessor execute instruction is, बता दो मतलब वो कौन सी फ्रीक्वेंसी है जिस पर हमारा माइक्रो प्रोसेसर इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है। जी, स्टोरेज कैपेसिटी, वेलोसिटी, साइज, ये सारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे, क्योंकि ये हमारी मेजरमेंट यूनिट नहीं है माइक्रो प्रोसेसर की। माइक्रो प्रोसेसर के लिए हम क्लॉक स्पीड का यूज करते हैं, क्योंकि क्लॉक भी हमारा क्या है, ये भी सी पी यू का पार्ट होता है। सी पी यू का पार्ट है तो समझ सकते हैं आप। मैंने अभी बताया था सी पी यू के पार्ट में तीन तो आपको पता है, बस, कैश और क्लॉक, ये तीनों पार्ट और हैं जो आपको लिखने होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं, निम्नलिखित में से लाखों मतलब which of the following refers to instruction uh, uh, processing speed of a computer measured in million cycle per second, million cycles per second भी बता दो, तो ये कौन सा टाइम है जी, Seeking time, burst time, access time या फिर क्लॉक रेट। जी नहीं, आज के क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन टफ नहीं है। अभी आप अगर स्टार्टिंग में पढ़ते तो क्वेश्चन का लेवल ठीक था, लेकिन अगर थोड़ा सा आगे जाओगे तो बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। आगे बढ़ाओगे ना तो बढ़ना तो चाहिए कि नहीं बढ़ोगे? आपको भी बढ़ना चाहिए, क्यों क्वेश्चन क्यों नहीं बढ़ेगा भाई? जब आप बढ़ रहे तो क्वेश्चन ना बढ़े, ऐसे कैसे काम चलेगा? और काफी स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर सी एक्सेस टाइम तो पता है, एक्सेस टाइम मतलब एक्सेस ढूंढने जो हम उसे एग्जीक्यूट कर रहे हैं, मतलब सॉरी उसे पहुंच रहे हैं किसी भी प्रोग्राम के पास।
अगर हम what rate की बात करें, जैसे what rate क्या होता है, जो हमारे कम्युनिकेशन चैनल होते हैं, कम्युनिकेशन चैनल, उन पर अगर हम इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर कर रहे हैं तो जिस रेट से होती है उसे हम what rate बोलते हैं। बिट रेट, what rate दोनों बोल आपने ये मैं कंप्लीट पढ़ाऊंगा आपको जब हम पढ़ेंगे कम्युनिकेशन, जो सॉरी इंटरनेट नेटवर्क में पढ़ेंगे ना, वहां पर क्लॉक, तो clock rate is the correct answer, option number third is the last question. Question number thirty one, thirty one क्या करा, not a valid category of computer system. Computer system bus आपने पढ़ी है तो कंप्यूटर सिस्टम बस का एक वैलिड कैटेगरी नहीं है, तो डेटा बस बिल्कुल पढ़ी थी, एड्रेस पर कंट्रोल बस, लेकिन कैरेक्टर बस नहीं पढ़ी थी, तो option of first is the correct answer. Clear. आगे question number thirty two, thirty two क्या कर, the configuration of a computer hardware to operate at a faster rate than certified by the और मतलब ओरिजिनल मैन्युफैक्चर। जी बता दो, मतलब कॉन्फ़िगरेशन करना operate the faster than original manufacture, hardware को द्वारा क्लॉक रेट तो नहीं होगा, ठीक है, क्लॉक नहीं, configure the operate the fast, थोड़ा सा क्या है हाँ क्वेश्चन क्या होगा इसका आंसर, क्विकली कमेंट बॉक्स में एक बार बताइए भाई, एक बार कमेंट बॉक्स में लिखिए क्या होता है, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, क्या होगा चेक करना भाई, इस क्वेश्चन का आंसर चेक करना भाई क्या होगा, क्योंकि थोड़ा सा अलग है। अगर ऑप्शन देखोगे ना, अंडर क्लॉकिंग नहीं होगा, ओवर क्लॉकिंग हो सकता है, ओवर ओवर क्लॉकिंग हो सकता है। दो ऑप्शन तो हटा दिए, दोनों में से एक होगा, दोनों में से एक होगा, क्या आप बता दीजिए ए या डी। ओवर क्लॉकिंग आ रहा है सर आपको बी नहीं, नहीं नहीं देखो ऐसा नहीं होता, एलिमिनेशन करोगे तो मुझे भी नहीं बताते, ऐसे कैसे होगा भाई। अब मैं यहाँ पर उल्टा सीधा आंसर बता जाऊँ तो वो सही नहीं है ना, कंफ्यूजन है तो कंफ्यूजन जब रहता है ना तो मतलब फिर तो कोई चारा नहीं रहता उसका ऑप्शन। एक बार आप बताइए ना कि क्या हो रहा है, मतलब क्या कह सकते हैं।
चलिए एक बार कमेंट बॉक्स में लिखिए, देखते हैं फिर आ, आगे करेंगे भाई, करेंगे देखेंगे। क्वेश्चन का नंबर थर्टी टू है, ठीक है, थर्टी टू को होल्ड करेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या कह रहा है? थर्टी थ्री थर्टी थ्री कह रहा है भाई, which of the following device allow a computer to running when the primary power source। जब हमारा पावर सोर्स क्या है, चला जाता है प्राइमरी, तो जो हमारा कंप्यूटर उसे कीप रनिंग मतलब चालू रखता है भाई, चालू रखता है। तो राउटर का कोई काम नहीं, इन्वर्टर का कोई संबंध नहीं कंप्यूटर से, लेकिन कंप्यूटर में जो चालू करने का काम है वो हमारा यूपी सॉरी यू पी एस होता है। अब इस यू पी एस का फुल फॉर्म क्या है ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए। यू पी एस को हम किस प्रकार से डिफाइन करेंगे, यू पी एस को हम किस प्रकार से डिफाइन करेंगे, मतलब यू पी एस का फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि फुल फॉर्म करोगे ना तो कहीं ना कहीं कंप्लीट हो जाएगा। आगे question number thirty four, thirty four भाई क्या कह रहा है, कंप्यूटर, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, लगभग लगभग जो हमारे फंडामेंटल के क्वेश्चन है वो हमारे काफी हद तक फिनिश कर लिए हम। अब थोड़ा सा अगले टॉपिक पे जाते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो कि प्रिंट जॉब को अस्थायी रूप से बफर में स्टोर करने करके आ, उसे आ, मतलब क्या करता है, सीक्वेंस करता है। जब हम प्रिंट प्रिंटर इस प्रोसेस को करने में सक्षम होता है तो प्रत्येक प्रिंटर भेजता है, उसे क्या कहते हैं? अच्छा अच्छा बता दो, मतलब बफर, बफर की बात हो रही, बफर मतलब स्टोरेज, मतलब मेमोरी। बफर का मतलब क्या होता है, मेमोरी होता है ना, तो मेमोरी के बेस्ड क्वेश्चन है।
अगर ये क्वेश्चन प्रिंटर से है, लेकिन प्रिंटर के जो टर्म्स आपने पढ़े थे उसी टर्म से है। तो व्रीम्स व्रीम्स हम नहीं सुना था, प्रिंट बेड नहीं, प्रिंट हेड हेड जरूर सुना था, हेड का काम, लेकिन स्पूल सुना था आपने सर? बिल्कुल सुना था, स्पूरल बोला था मैंने। स्पूरल मतलब इस जो हमारा बफरिंग होता है, जैसे आपने मल्टीपल जॉब्स या मल्टीपल इंस्ट्रक्शन दिए प्रिंटर को, तो स्टोर कुछ समय के लिए स्टोर होते हैं, वो अपने बफर मेमोरी में होते हैं, तो स्पूरल बोला जाता है। Option fourth is the correct answer. Next question, L E D printer, L E D का फुल फॉर्म क्या है? तो लाइट एमिटिंग डिवाइस, डायोड नहीं होगा, डिवाइस होगा, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? लाइट होगा ना जी, लाइट ही होगा, लिक्विड तो नहीं होगा। लिक्विड, लिक्विड समझते हो? लाइट होगा कि लिक्विड होगा? सर लाइट होगा। डिवाइस के diode, sir device diode, diode होगा। Option number second is the correct answer. L E D का फुल फॉर्म क्या है? L E D, what is L E D? L E D हमारा मॉनिटर है जैसा कि आप लोग जानते हैं। थर्ड डायोड है, या फिर मल्टीपल ऑप्शन इसमें भी आने लगे। डिवाइस होगा या डायोड होगा? डिवाइस होगा, डायोड होगा? डायोड होगा ना कि डिस्प्ले होगा? डायोड होगा, ठीक है, सही है, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, ना कि थर्ड होगा, ठीक है। लाइट होगा, लिक्विड तो नहीं होगा, क्लियर। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की बात करते हैं। Which one of the following printer is generally used low cost colour printing, मतलब लो कॉस्ट की कलर प्रिंटिंग के लिए यूज किया जाता है। कौन सा प्रिंटर है भाई? कलर प्रिंटिंग करनी है वो भी लो कॉस्ट पर, लो कॉस्ट पर, हाई कॉस्ट मतलब ज्यादा होती है, और लो कॉस्ट पर बात करें तो जैसे लो कलर मतलब इंक हमारा डॉट मैट्रिक नहीं होता, प्लॉटर कलर में कलर में ही जाता है, कैरेक्टर प्रिंटर हमारा डॉट मैट्रिक है, ये भी हट जाएगा, तो लो में हमारा सीधा इंक जेट के साथ चले जाएंगे, ठीक है ना। बाकी लो कॉस्ट, अगर थोड़ा सा हाई कॉस्ट की बात करें, क्लियर की बात करें तो आप लेजर को ले सकते हैं, लेजर, ठीक है ना। बाकी ऑप्शन ही मैच नहीं कर रहे, मैं कहाँ से लेजर और मैं जाऊँ, तो लेजर में जाने का कोई चांस ही नहीं है, ऑप्शन होते जरूर जाता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की बात करें, ऑडियो पोर्ट, ऑडियो पोर्ट के बारे में पढ़ा है, बिल्कुल पढ़ा है। ऑडियो पोर्ट का काम क्या है? तो ऑडियो पोर्ट आप सभी को पता है जो ग्रीन होता है, ग्रीन मतलब हरा, हरा काम करता है स्पीकर के लिए, क्लियर। और आपका जो माइक्रोफोन है, माइक्रोफोन के लिए हमारा ब्लू या फिर आ, काफी जगह आप ब्लू यूज करते हैं, रेड भी यूज होता है, रेड भी, तो ये आपको यह ध्यान रखने होंगे।
बाकी बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की। थर्टी एट का मतलब लाइन इन या साउंड, मतलब जो माइक्रोफोन के लिए यूज होता है, माइक्रोफोन के लिए कौन सा यूज होता है। तो अभी मैंने बताया था कि माइक्रोफोन जब ग्रीन की बात करें तो हमारा स्पीकर के लिए चले जाते हैं, बाकी ब्लू की बात करें, बाकी रेड की बात करें तो ये हमारे मतलब लाइन इन के लिए या फिर माइक्रोफोन के लिए चले जाते हैं। तो option number first is the correct answer. वैसे मैंने रिवीजन क्लास में सारे आपको कनेक्टर पढ़ाए थे। आगे क्वेश्चन नंबर एक डैश, जब आप कंप्यूटर को आपके कंप्यूटर पर इंस्टॉल किया जाता है, क्या इंस्टॉल किया जाता है पता नहीं, ऑप्शन में है, तो आप उसे ऑनलाइन चैट करते समय अपने दोस्त को लाइव वीडियो, बिल्कुल आपके कंप्यूटर में प्रिंटर से लाइव, माइक्रोफोन से नहीं, वेबकैम से आप लाइव दे सकते हैं। तो वेबकैम का यूज होता है वीडियो के लिए। क्लियर। तो वीडियो आपको कॉलिंग करनी है, वीडियो चैट करना है, तो वहाँ पे हम वेबकैम का यूज करेंगे। और आजकल जितनी डिवाइस है उनमें तो आ ही रहा है वेब, जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर्टी वही क्या कह रहा है, उच्च पोर्टेबल डिवाइस, यानी ऐसी डिवाइस हाई पोर्टेबल है, मतलब ज़्यादा हम ले जा सकते हैं, लेकिन इसमें एक एडवांटेज ये है कि इसे आप स्टाइलिश या पेन का यूज़ करते हैं जो कि इनपुट कमांड या फिर डेटा इनपुट करके करने का काम करता है। जी सबसे ज़्यादा पोर्टेबल कौन सा है, तो टैबलेट है, टैबलेट है, टैबलेट है या लैपटॉप, क्या लगाओगे, नोटबुक लगाओगे। टैबलेट के साथ नोटबुक कंप्यूटर है, लैपटॉप कंप्यूटर है, डेस्कटॉप कंप्यूटर है। टैबलेट की बात करें तो टैबलेट हमारा है सबसे पोर्टेबल है, जिस पर हम स्टाइलस, स्टाइलस समझते हो, पेन का काम करते हैं, जो कि इनपुट डिवाइस के अंदर आता है। Question number forty one, forty one भाई क्या कह रहा है, एक पेंसिल है, जैसे पेंसिल जैसी डिवाइस होती है जो कि हमारे पीसी और पीडी, टैबलेट पीसी, अभी मैंने बताया था, ये प्रीवियस क्वेश्चन है, टैबलेट पीसी और पीडीएफ दोनों पर चलता है, उसे हम क्या बोलते हैं, वो एक पेन के फॉर्म में काम करता है। तो माउस नहीं होता, जॉयस्टिक नहीं होता, स्टाइलस होता है, जो कि मैंने अभी एक क्वेश्चन में भी बताया था। तो मतलब क्वेश्चन कैसे रिलेट कर रहा है ये भी आपको सोचना होगा। मतलब स्टाइलस किस पे यूज होता है, ये प्रीवियस क्वेश्चन था, लेकिन आने वाले पेपर में लास्ट में तो उन्होंने ये पूछ लिया कि आपका पीसी टैबलेट है या पीडीए उन पर क्या यूज होता है, तो हमारा स्टाइलस होता है। जैसे वीजीए, वीजीए का मतलब क्या होता है, सो वीजीए मतलब वीजीए हमारा मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए एक पोर्ट होता है। मॉनिटर को कनेक्ट करने के लिए और भी पोर्ट होते हैं, जैसे वीजीए के अलावा हमारा डीवीआई होता है, एचडीएमआई होता है, काफ़ी ये तीनों पोर्ट हम कहीं ना कहीं मॉनिटर को कनेक्ट कर, कर, करते हैं। आप पूछा ये जा रहा है कि वीजीए का फुल फॉर्म क्या है, तो अगर आप we for भी पकड़ते हो, जी फॉर तो ग्राफिक है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, लेकिन we for अगर आप पकड़ोगे तो काफी आपको समझ में आ जाएगा। We for visual होगा, वर्चुअल होगा या फिर वीडियो होगा।
ए फॉर ग्राफिक होगा, एरे मतलब ए फॉर क्या होगा, एरे होगा, एरे होगा, आर्म्स तो नहीं होगा, ये बात कम है, तो हमारा विजुअल भी मतलब चला गया। अब एरे के साथ दो हैं, एरे के साथ दो हैं, ये बात कंफर्म है, एरे होगा, लेकिन एरे के साथ है कौन से, video graphic array, video graphic array आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड होना चाहिए, third is the correct answer. Most of the student third ही कह रहे हैं, तो इसमें कोई संदेह हमें तो नहीं है। आगे बात करते हैं, अब ये देखो वीजीए आगे जाके कैसे चेंज हुआ, ये देखो भाई क्वेश्चन क्या है, यदि आप मॉनिटर पर कुछ भी प्रदर्शित नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं दिख रहा, तो डैश केबल में गड़बड़ हो सकती है। किस केबल में गड़बड़ हो सकती है वही बता दो, वीजीए केबल में हो सकती है, वही रिपीटेड क्वेश्चन है, लेकिन उसका फॉर्मेशन चेंज है। तो मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन आपका चेंज होता है। तो वीजीए अगर यहाँ पे मैं एक नया क्वेश्चन बना दूँ, ये आपके डेटाबेस में भी बना होगा, जैसे एच डी एम आई का हमारा डी वी आई का यूज कर सकते हैं, एच डी एम आई का यूज कर सकते हैं, ये तीनों पोर्ट होते हैं हमारे मॉनिटर के लिए। तो ये भी पूछ सकते हैं कि ये पोर्ट किसके लिए यूज होता है, क्योंकि मैंने क्वेश्चन भी मेंशन किए हैं, आपको आगे मिल जाएंगे। आंसर क्या हो जाएगा, option number first is the correct answer. Next question, yes, जब प्रिंटर की बात करें तो कॉलेट मैंने वैसे ms office में आपको पढ़ाया था, लेकिन यहाँ पर भी पूछ लिया कि कॉलेट का टर्म क्या, कॉलेट का काम क्या है, नंबर ऑफ कॉपीज आप निकाल लें के लिए काम करता है, और पेजेस की प्रिंटिंग के लिए काम करता है, इवन पेजेस के लिए काम करता है, या फिर जब आप प्रिंट करते हैं प्रिंटिंग में जो सॉर्ट होता है, सॉर्ट मतलब जो हमारे मल्टीपल पेजेस आते हैं उन पेजेस को सॉर्ट एक अरेंजमेंट में अरेंज करने का, सॉर्ट करने का ये कुछ तरीके होते हैं। क्लियर। तो कॉलेट, अब कॉलेट का एग्जांपल आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। कमेंट बॉक्स में कैसे लिखोगे, जैसे सपोज आपके डॉक्यूमेंट के कितने पेजेस हैं, आपके डॉक्यूमेंट में लगभग लगभग तीन पेजेस हैं और तीन पेज को आपको दो कॉपीज निकालनी है, टू कॉपीज निकालनी है। तो टू कॉपीज निकालना चाहते हो तो कैसे कॉलेट काम करेगा ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए क्विकली। जी बता सकते हैं ना जी, क्या होगा कॉलेट का आंसर हो जाएगा option number second is the correct answer. Collate आपने बताया, जैसे जहां तक मैं देख पा रहा हूं प्रेमलता जी जी, महिमा जी, राज बिल्कुल करेक्ट है जी, बिल्कुल एक सीक्वेंस बनाता है, सीक्वेंस यानी जो एक रेंज में प्रिंटिंग का काम करेगा। तो I think आपको क्लियर है। Last question, question of forty five, forty five थोड़ा प्रैक्टिकल है, मैंने रखा, वैसे रिपीट होने का चांस बहुत कम है, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना है। क्या है, which of the following is not a printer error, मतलब प्रिंटर का एरर नहीं है, इशू नहीं है।
तो printer jam, paper jam, paper jam क्या होता है? पेपर जब फंस जाए आपकी लैपटॉप, जब हमारे प्रिंटर में पेपर फंस जाता है उसे हम पेपर जैम बोलते हैं। आगे हमारा टोनर एम्प्टी होता है, तो ये भी हमारे प्रिंटर का क्या एरर है, इशू होता है। ये भी पेपर फंसना, ये भी एरर होता है, ठीक है। Cable are not connected properly, जब हमारी केबल कनेक्टेड ही नहीं है तो ये भी हमारे पेपर जो हमारा प्रिंट एरर होता है की कैटेगरी में आता है, आपका प्रिंटर काम ही नहीं करेगा, मतलब कमांड नहीं, वो प्रोसेस तो हो जाएगी लेकिन कमांड एग्जीक्यूट ही नहीं होगी। लास्ट क्वेश्चन है, you don't have access to use the printer, मतलब आपके पास प्रिंटर उपयोग करने के लिए है ही नहीं जिसे आप एक्सेस कर रहे हैं, तो ये एरर नहीं है, तो ये ऑप्शन नंबर हो जाएगा fourth is the correct answer. Question number forty forty six की बात करते हैं। सबसे फास्टेस्ट प्रिंटर कौन प्रिंटर कौन सा, सबसे अगर मतलब प्रिंटिंग की स्पीड से बात करें तो सबसे फास्ट प्रिंटिंग का काम कौन करेगा। जैसे मैं प्रिंटिंग के लिए ले जाऊं तो सबसे फास्ट आपको दिख रहा होगा, अगर आप थोड़ा सा भी प्रिंटिंग पे काम किया है आपने तो प्रिंटर का आंसर आपको ज़रूर दिख रहा होगा। Cable are not connected, cable are not connected आपने देखा होगा जब हमारे आ, का जो हमारा प्रिंटर होता है उसकी केबल अगर प्रॉपर तरीके से कनेक्ट नहीं होती है तो उस कंडीशन पे भी हमारा प्रिंटर का ही एरर होता है, प्रिंटर इशू रहता है। क्लियर। तो स्पीड, अगर स्पीड के आधार पर मेजर कर रहे हो तो आपका लेजर प्रिंटर ही होगा, जो लगभग हजार प्रिंटर, मतलब इसका जो हमारा लेजर प्रिंटर होता है इसकी स्पीड मेजर करने का जो यूनिट होता है पी पी एम होता है, यानी पेज पर मिनट होता है, लगभग थाउजेंड पेज आते हैं। इंकजेट प्रिंटर और बैंड प्रिंटर हैं, ये किस प्रकार की प्रिंटिंग कैटेगरी में आते हैं। मतलब जब आप प्रिंटर प्रिंटर की कैटेगरी को डिफाइन करते हैं जो कि इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट है, उसके अलावा प्रिंटर के जो कार्यशैली उसके आधार पर भी प्रिंटर का क्लासिफिकेशन होता है। तो उस क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वो क्वेश्चन कैसे क्लासिफाइड होगा। क्लियर। चलिए तो आंसर बता दीजिए भाई कि जो हमारे इंक जेट है, बैंड प्रिंटर की बात करें तो कैरेक्टर बेस्ड होते नहीं है, अलग लेजर प्रिंटर होते नहीं क्योंकि लेजर एक अलग Type का प्रिंटर है, और इंक जेट प्रिंटर इंक में जाएगा, तो एक ही ऑप्शन बचा, option number fourth is the correct answer. काफी क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो एज अ रिपीट, जैसे ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई जरूरी नहीं आज ये लेजर फॉर्म में आया कल हो सकता है, जैसे मैंने नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है सेम क्वेश्चन है भाई, सेम क्वेश्चन है, जैसे डॉट मैट्रिक और सॉलिड फॉन्ट प्रिंटर ये किस प्रकार के एग्जाम्पल हैं, तो ये किस प्रकार ये हमारे कैरेक्टर प्रिंटर होते हैं, कैरेक्टर बेस्ड प्रिंट करते हैं, यानी पर कैरेक्टर प्रिंट होता है डॉट मैट्रिक में। और डॉट मतलब एक प्रिंटर के अगर आपको क्लासिफिकेशन पता है, जब मैंने प्रिंटर का रिवीजन करा था तब आपको बताया था कि इम्पैक्ट में आप दो को पढ़ लो और नॉन इम्पैक्ट में दो को पढ़ लो, सफिशिएंट है, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। इम्पैक्ट की बात करें तो इम्पैक्ट में भाई कौन सा आता है, तो सबको पता है डॉट मैट्रिक आता है, क्योंकि इम्पैक्ट में हमने दो याद रखे थे, डिजिबल और इम्पैक्ट डॉट मैट्रिक।
नॉन इम्पैक्ट में जाए तो लेजर और इंकजेट, अगर इतना सफिशिएंट अगर आपको याद है तो काफी हद तक क्वेश्चन कवर कर जाओगे। लेजर प्रिंटर में जो इमेज बनाने के लिए उपयोग किया जाता है तो जो हमारा लेजर प्रिंटर होता है, मतलब इमेज बनाने के लिए आपको अगर इमेज बनाने के लिए किसका यूज करते हैं सर, हम इंक का, मतलब जो हमारी स्याही होती है तो क्या बोलते हैं जो हमारी इंक इंक का यूज करते हैं। अब वो इंक किस में भरी होती है, तो इंक हमारी टोनर में भरी होती है। किसमें? टोनर में, लेजर में। अगर इंक जेट की बात करें तो कार्टेज में भरी होती है, इंक जेट कार्टेज में, ये आपको ध्यान रखना होगा, दोनों में ही डिफरेंस है। आगे बात करते हैं फिफ्टी वन। फिफ्टी वन क्या कह रहा है, टॉगल की। टॉगल की पढ़ी थी, मतलब कीबोर्ड का क्लासिफिकेशन, कीबोर्ड में मल्टीपल कैटेगरीज की हमारी कीज हैं, उसी के अंदर जो टॉगल की है, टॉगल की अगर मैं बात करूँ तो जो हमारी लाइट ऑन, जैसे अगर आप जनरल कीबोर्ड यूज करते हैं तो तीन हमारी लाइट होते हैं, तो तीनों की टॉगल की होती है, जैसे कैप्स लॉक होगी, नंबर लॉक होगी, स्क्रॉल लॉक होगी। आप देख सकते हैं कौन सा है, तो option number first is the correct answer. आप पूछेंगे सर ये नंबर लॉक का काम क्या होता है, अगर आप नंबर लॉक की के साथ थोड़ा सा भी जाते हैं तो आपको एक चीज डिफाइन हो जाएगा कि जब नंबर लॉक को आपका एक राइट हैंड साइड में आपका चाहे तो लैपटॉप हो चाहे पीसी का जो हमारा एक्सटर्नल कीबोर्ड हो, उसे अगर आप राइट हैंड साइड पर जाते हो तो एक न्यूमेरिक कीपैड होता है, उस न्यूमेरिक कीपैड को ऑन करने के लिए हम नम की का यूज करते हैं। अगर ऑन नहीं होता है तो पूरा का पूरा न्यूमेरिक कीपैड एज अ हमारे डायरेक्शनल या फिर बोला जाए कि जो हमारे नेविगेशन की होती है उनकी तरह काम करता है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की बात करते हैं। यस, इनपुट डिवाइस आमतौर पर बैंक, मैंने बताया था कि जब इनपुट डिवाइस की हम बात करते हैं तो जब चेक आए बैंक आए तो आप सभी को पता है एम आई सी आर के साथ हम सीधे चले जाएंगे, इसमें कोई सोचना नहीं है। यानी एम आई सी आर के आगे आपको लिखना है तो लिख लेना, चेक या बैंक आएगा, अगर दोनों में से कोई टर्म मिल जाता है फिर आपको सोचने की जरूरत नहीं है। आगे बात करते हैं लेजर। लेजर प्रिंटर का जो मेजरमेंट यूनिट है वो आप सभी को पता है सर पी पी एम होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है, मतलब संदेह नहीं है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि जब हम प्रिंटर की स्पीड मेजर करते हैं तो स्पीड मेजर करने के लिए लेजर जेट प्रिंटर है तो कहीं ना कहीं पी पी एम में काम करता है। बाकी अगर आप जैसे डॉट मैट्रिक की बात करें तो डॉट मैट्रिक में जो मेजरमेंट यूनिट होता है वो सी एस होता है या सी पी एम कैरेक्टर होता है, सी फॉर कैरेक्टर जाएगा, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना। बाकी मेजरमेंट यूनिट आपका एक तो सी पी एम होता है, एल पी एम होता है और पी पी एम होता है, ये तीन मेजरमेंट यूनिट होती हैं। चौथा आपका ये कैरेक्टर वाला होता है जो कि डॉट मैट्रिक के लिए यूज किया जाता है। Next question, question number forty five.
Forty five fifty four fifty four भाई क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा हैंड हैंडल मतलब हाथ में पकड़ने योग्य है, क्योंकि किताब के आकार का उपकरण होता है, मतलब पेज के साइज, मतलब जो हमारी किताब होती है उसके आकार का होता है, जो कि टेक्स्ट और ग्राफिक प्रदर्शित करता है। इस उपकरण का उपयोग वेब से डाउनलोड की गई कंटेंट को देखने, ऑनलाइन न्यूज़पेपर, मैगजीन्स और बुक को पढ़ने के लिए यूज किया जाता है। तो स्टाइलिश तो नहीं होगा, आउटपुट भी नहीं होगा, और सॉफ्टवेयर तक को कोई काम है ही नहीं। तो e book reader option number क्या होगा, ऑप्शन नंबर होगा second is the correct answer. मतलब थोड़ा सा वैसा क्या है, मतलब प्रैक्टिकल, मतलब ये किसी बुक में नहीं है लेकिन है क्या, अगर आप पढ़ोगे तो क्वेश्चन डिफाइन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर आप बड़े आकार पे, मतलब जो हमारे कागज है उन पर आप प्रिंटिंग करना चाहते हैं, और जब प्रिंटिंग की बात करें वो भी बड़े लेवल पे, बड़े लेवल में आप सभी को पता है कि सी डी ए आता है। तो जब सी डी ए की बात करें तो अगर आपको प्लॉटर दिख जाएगा आपके ऑप्शन में तो आप प्लॉटर को प्रायोरिटी देना, अगर प्लॉटर नहीं होता तो वहां पर हम थ्री डी प्रिंटर के साथ चले जाते हैं, क्योंकि थ्री डी प्रिंटर भी बड़े लेवल पे हमारे प्रिंटिंग के लिए काम करता है। जब प्रिंटिंग में आप सी डी ए की बात करें, सी डी ए मतलब कंप्यूटर एडेड डिजाइन की बात करें, तो वहां पर हमारा प्लॉटर ही आता है। प्लॉटर नहीं है तो प्रिंटर के साथ जाएंगे, लेकिन दोनों है तो आप प्लॉटर ही लगाओगे। आगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स की बात करें, पोर्टेबल कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा मॉनिटर का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? जी सबसे मतलब जो हमारे पोर्टेबल डिवाइस है जो आज आप कंप्यूटर यूज कर रहे हैं उसमें सबसे ज्यादा हम किस मॉनिटर का यूज करते हैं? तो सबसे ज्यादा मॉनिटर आपका ये मॉनिटर तो डेटा प्रोजेक्टर बिल्कुल नहीं है, पावर कैपेसिटर ये भी नहीं है, सब दो है आपका सी आर टी और flat F T P F T T F T flat panel वाले, टी एफ टी वाले। क्लियर? अब बता दो भाई सबसे ज्यादा कौन से यूज होते हैं, बता दोगे? आसान है ना, आसान है, मैं आंसर लगा देता हूँ, बोलूंगा नहीं, आंसर लगा दिया मैंने, आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन भाई क्या कह रहा है, किस प्रकार के प्रिंटर में कागज को अक्सर पिन और जो पिन और जो व्हील होते हैं, पिन और व्हील, पिन और व्हील से यूज किया जाता है। तो हमारा व्हील प्रिंटर होता है, व्हील व्हील प्रिंटर होता है, और इसमें क्या होता है, के माध्यम से धीमे धीमे घुमाया जाता है, मतलब प्रिंटर के जो प्रिंटर के माध्यम से कागज को पकड़कर धीमे धीमे घुमाता है, तो डॉट मैट्रिक होता है। क्या होता है? डॉट, क्योंकि जब पिन की बात करें, अगर व्हील की बात करें तो हमारा अगर यहाँ पे व्हील प्रिंट मतलब डिजी व्हील होता तो हम चले जाते, लेकिन डिजी व्हील ऑप्शन में नहीं है तो हम सीधा चले जाएंगे डॉट मैट्रिक के साथ। Option number first is the correct answer. Question number fifty eight की बात करती है, निम्नलिखित में से किस डिवाइस का उपयोग बिना सूचना मतलब बिना इंफॉर्मेशन जो हमारी इंफॉर्मेशन होती है कुंजी के सीधे कंप्यूटर के सूचना दर्ज करने के किया जाता है। मतलब इंफॉर्मेशन विदाउट हैविंग, बिना किसी की के, मतलब कोई की प्रेस नहीं की जाती, फिर भी हमारी इंफॉर्मेशन हमारे कंप्यूटर में इंटर कर जाती है। तो अगर आप देखते हैं कि बाकी जैसे बिना किसी की को इन्फॉर्म मतलब पहले इनपुट डिवाइस की कैटेगरी में जाना है, तो आप सभी को पता है कि माउस के साथ हम किसी को क्लिक करेंगे, टच स्क्रीन से भी क्लिक करेंगे, ट्रैक बॉल से भी क्लिक करेंगे, लेकिन आपका स्कैनर से किसी को क्लिक करने की जरूरत नहीं। जो भी इंफॉर्मेशन आप ले जाना चाहते हो, जैसे आपका कोई हार्ड कॉपी है उसे आप एज अ सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करना है, तो आप आराम से स्कैन के साथ जा सकते हो, क्योंकि इसमें किसी की की जरूरत नहीं पड़ती। की मतलब कोई प्रयास नहीं करना पड़ता, टाइपिंग नहीं करनी पड़ती, तो आप स्कैन करिए आपका डेटा इंटर हो जाता है। तो बोलिए कि स्कैनर पे बस लैंग्वेज चेंज कर दी, बाकी सेम क्वेश्चन है। सी आर टी की बात करें तो सी आर टी में जो डेटा हमारा विजुअल होता है उसका रीजन क्या है, तो रीजन है आपका इलेक्ट्रॉनिक गन। जैसा कि आप सभी को पता है इलेक्ट्रॉनिक गन होती वही हमारे सी आर टी में डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज की जाती है। तो option first is the correct answer. Question number sixty की बात करें, in which of the following method special pre printed form are design the boxes that can be marked with the pen, मतलब मार्क किए जा रहे हैं वो पेंसिल से, तो हम ओ एम आर का यूज करेंगे। क्लियर, मतलब पेन पर मार्किंग की बात करें, मार्क जो पेपर पर मार्किंग की बात करें, ध्यान रखना O M R, O M R में मार्किंग चलता है, या तो पेन से हो पेंसिल से हो, वो आप देख लेना कैसे होगा, तो उसी आधार से हम आंसर निकाल देंगे। जैसे एम आई सी आर के साथ आपने चेक और बैंक लिखा था, उसी प्रकार आप ओ एम आर के साथ पेन लिख लेना, पेपर लिख लेना, दोनों चल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन की बात करें, an instruction use to input command to graphic tablet, computer screen, mobile device, बता दो भाई। मतलब आपका ग्राफिक टैबलेट पे, कंप्यूटर स्क्रीन, मोबाइल पर आपका कमांड इनपुट होता है, तो आप किसका यूज करते हैं, उस उपकरण को हम कहते क्या है, बता दो। किसकी वजह से जा रहा है। जैसे आपने देखा होगा टच की वजह से, अब वो टच किससे होता है, पाम वॉलेट, ये सारे ऑप्शन हटते ही एक ही ऑप्शन दिख रहा होगा। Option number B is the correct answer. जब ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है तो आंसर बी आप आराम से बता दोगे, इसमें कोई संदेह और कोई डाउट नहीं होने वाला है। क्लियर, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू की। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू क्या कह रहा है, if you are refreshing, मतलब रेफरिंग, रेफरिंग क्या है, to serial, parallel, A G P, infrared क्या है भाई, ये सारे क्या होते हैं जी? तो आपके क्या है, पोर्ट हैं, बसेस हैं। तो पोर्ट अगर आपने पढ़े हैं तो आपको पता है। चलिए अब आपको कमेंट बॉक्स में भी बताना है कि सीरियल पोर्ट का हम यूज क्यों करते हैं। पैरेलल का तो आप सभी को पता है, प्रिंटर के लिए यूज करते हैं। क्लियर। ए जी पी का आप सभी को पता है किसके लिए यूज करते हैं सर? ए जी पी का ग्राफिक जो कार्ड होते हैं हमारे ग्राफिक, जैसे हम वीडियो कार्ड भी बोलते हैं, उनके कनेक्टिविटी के लिए काम करते हैं। बाकी ए जी पी की बात, सीरियल का यूज क्यों होता है ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए। Option number first is the correct answer. Touch screen की टेक्नोलॉजी पढ़ी थी, सेवन टू एट का क्वेश्चन है। Touch screen technology, touch screen technology कौन सी नहीं है? तो रेसिस्टिव थी, बिल्कुल थी, कैपेसिटिव थी, बिल्कुल थी, एक्यूस्टिव थी, बिल्कुल थी, लेकिन आपकी इंफ्रारेड, चार टेक्नोलॉजी हमने पढ़ी थी, लेकिन डिजिटल नाम से कोई टेक्नोलॉजी हमने जिक्र ही नहीं किया हमने टच स्क्रीन के अंदर। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर वही क्या कह रहा है कि लाइट सेंसिटिव डिवाइस है जो कि कन्वर्ट करता है मतलब जो हमारा convert drawing, printed task, other images to digital में। जी बता दो, यानी हमारा जो आ, मतलब जो प्रिंटेड टास्क होता है या फिर जो ड्राइंग होता है या फिर अदर इमेज होता है उसे डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करने का काम करता है, जो कि एक लाइट सेंसिटिव डिवाइस है। कीबोर्ड होता है, बिल्कुल नहीं होता, प्लॉटर होता है, बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि डिजिटल में काम कर रहा है। डिजिटल में जब डिजिटल कन्वर्ट की बात करें तो हमेशा इनपुट होगा, आउटपुट नहीं होगा। अब इनपुट होगा तो दो ऑप्शन निकल के आ रहे हैं, स्कैनर होगा या फिर ओ एम आर होगा। ओ एम आर के साथ हमने एक चीज डिफाइन की थी, ओ एम आर जब भी आएगा तब हम पेन या पेपर के साथ जाएंगे। यहाँ पे पेन और पेपर है ही नहीं, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, C is the correct answer, यानी स्कैनर का यूज होता है ना कि अदर किसी का। चलिए last question, question number sixty five, any data और instruction enter into the memory of a computer is considered as G. बता दो मेमोरी में दर्ज किए जाने वाले क्या होते हैं, डेटा को माना जाता है जी। मतलब जो हमारा डेटा है, इंस्ट्रक्शन है, मेमोरी में किस प्रकार से एंटर किए जाते हैं, तो आप सभी को पता है कि एंटर करने के लिए हम किसका यूज करते हैं सर, इनपुट डिवाइस का यूज करते हैं। तो option number third is the correct answer. Sir mock test में नंबर कम आ रहे हैं, प्लीज अगर आपके नंबर कम आ रहे हैं तो मैंने एक वीडियो बनाया है कि मॉक टेस्ट और क्विज में नंबर कैसे बढ़ाएं, तो उसे आप देख लीजिए, डेफिनेटली आपके नंबर इंप्रूव हो जाएंगे। लेकिन एक पेपर में नहीं काम करोगे तब जरूर इंप्रूव।
ऐसी कौन सी डिवाइस है जो इनपुट के साथ साथ आउटपुट का भी काम करती है? तो प्रिंटर आउटपुट है, माउस इनपुट है, वीडियो मतलब हमारा मॉनिटर है तो ये भी आउटपुट है, तो मेमोरी हमारा इनपुट आउटपुट दोनों पे काम करती है। मतलब मोस्ट ऑफ the case में अगर हम देखें तो इनपुट आउटपुट दोनों पर हमने काफी क्वेश्चन किए और इनपुट आउटपुट दोनों हैं उन पर भी क्वेश्चन किए। तो आगे क्वेश्चन और करते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे लास्ट टॉपिक पर। इनपुट डिवाइस नहीं है तो इनपुट नहीं है, गेम पैड होता है, एम I D keyboard होता है, लेकिन वाईफाई नहीं होता। वाईफाई हमारा इनपुट डिवाइस नहीं होता, डिवाइस ही नहीं तो इनपुट आउटपुट का तो बात ही नहीं करेंगे हम। चलिए, कौन सी ओनली इनपुट डिवाइस होती है? इनपुट, तो प्रिंटर नहीं होता, प्रिंटर आउटपुट होता है, प्रिंटर आउटपुट होता है, प्रिंटर आउटपुट होता है। तो ऑप्शन में क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, जिसमें कीबोर्ड, स्कैनर और माउस सीधा आंसर में लगा दोगे। आगे, computer device to draw image and create the animation, तो एक ग्राफिक टैबलेट का हम यूज करते हैं। किसका? ग्राफिक टैबलेट का। तो एक तो डिवाइस की बात करा, डिवाइस में हमारा स्कैनर आ गया, कॉपियर आ गया, तो लेकिन ग्राफिक टैबलेट का यूज होता है हमारा किसके लिए? चाहे तो आपको इमेज ड्रॉ करनी हो, ग्राफिक बनानी, एनिमेशन बनानी है। क्लियर। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सत्तर भाई क्या कह रहा है? माउस हाथ से ऑपरेट करने वाली पॉइंटिंग डिवाइस है, ये बात बिल्कुल सही है। ऑप्टिकल माउस अपनी मूवमेंट का पता लगाना लेजर लाइट का यूज करते हैं, यानी जो ये जो माउस यूज किए जा रहे हैं आपको दिख रहे होंगे, ये माउस ऑप्टिकल वाले हैं। क्लियर। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, मतलब ऑप्शन मतलब स्टेटमेंट नंबर थर्ड की, इनपुट डिवाइस और सी पी यू, ये कम्युनिकेशन वाई डायरेक्शनल होता है, मतलब सी पी यू में और हमारी इनपुट डिवाइस में जो मतलब डायरेक्शन होती है कम्युनिकेशन की, वो वाई डायरेक्शन, वाई का मतलब दोनों ओर से, क्योंकि गलत स्टेटमेंट है। क्यों? क्योंकि सी पी यू में क्या होता है और हमारे इनपुट में क्या होता है, इनपुट में डेटा एंटर करा सकते हैं, आपका आउटपुट नहीं ले सकते। तो option number first is the correct answer. Third statement गलत होगा, बाकी दोनों के दोनों स्टेटमेंट हमारे क्या होंगे, सही होंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन की बात करें, which of the following device could not be shared on network, network में शेयर नहीं हो सकती, जिस प्रकार का क्वेश्चन बहुत पॉपुलर है। क्लियर। तो हार्डवेयर आपका कीबोर्ड आप नेटवर्क में शेयर नहीं कर सकते, ये आपको पता है, लेकिन बाकी और भी डिवाइसेस होती हैं जो मैं बहुत बार आपसे पूछ भी चुका हूँ, लेकिन जिनको पता है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दें कि हमारे कंप्यूटर में शेयर ना होने वाली डिवाइस कौन सी है कीबोर्ड के अलावा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू की बात करें, in computer keyboard escape key belong to which of the following category of the keys, मतलब जो हमारी एस्केप की है उसे अगर हम कीबोर्ड का क्लासिफिकेशन करेंगे तो किस प्रकार की कीज में आएगा। चार ऑप्शन अवेलेबल हैं। पहला ऑप्शन है function keys, control keys, toggle key या फिर numeric keypad. Quickly comment box में बताइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू का आंसर क्या होगा। अगर आप सेवेंटी टू का आंसर लिखते हैं ये कंफर्म हो जाएगा कि आपको चीज़ें समझने में कोई परेशानी नहीं आ रही है। अगर आप इतना करते हैं तो काफ़ी चीज़ें आसान हो जाती हैं।
क्लियर। चलिए, तो मतलब एस्केप की आपने पढ़ा था, फंक्शन की हमने पढ़ी है, एफ वन से लेकर सर एफ ट्वेल्व तक होती है, तो क्या ये है सर? बिल्कुल नहीं है। क्लियर। टॉगल की की बात करें तो टॉगल में मैंने आपको तीन बताई थी, या तो कैप्स लॉक, स्क्रॉल लॉक और नम लॉक। क्या ये है सर? बिल्कुल नहीं है। न्यूमेरिक कीपैड, न्यूमेरिक कीपैड मैंने बताया था राइट हैंड साइड पर होता है, जबकि जो हमारी एस्केप की है वो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे, मतलब लेफ्ट हैंड सबसे टॉप पर होती है। तो आंसर हो जाएगा option number second is the correct answer. मतलब कंट्रोल कीज की बात करें, कंट्रोल की कैटेगरी, तो हमारी एस्केप की आती है। बाकी अगर आप और की की बात करें जो कि कंट्रोलिंग में आती है, जैसे कंट्रोल की, अल्ट की, हमारा एस्केप की, ये तीन तो हो गई। साथ ही साथ में जो हमारी विंडो की है वो भी कंट्रोल कीज के अंदर आती है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा क्योंकि नया क्वेश्चन है, नया है तो डेफिनेटली रिपीटेड, मतलब जो स्टार करने का क्वेश्चन है वो आप बिल्कुल कर लीजिए भाई, आपकी शिफ्ट में नहीं आया तो आपकी फ्रंट की में जरूर आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री की बात करें, एल ई डी, ये मैंने रिपीट रखा, अभी जुलाई में आया, बट एक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए रखा है। क्या है कॉन्सेप्ट? जैसे L E D sorry L C D, C R T और एल ई डी की तुलना में जो पावर कंजप्शन करते हैं वो काफ़ी कम करते हैं। तो ध्यान रखना, आपको भी जानकारी के लिए बता दूं, सबसे पहले हमारे सी आर टी मॉनिटर थे, उसके बाद एल ई डी, एल सी डी आए और एल सी डी के बाद एल ई डी आए। क्लियर। तो एल सी डी तो पावर का जो कंजप्शन ज़्यादा करते हैं वो आपका सी आर टी और एल ई डी करते हैं, जबकि एल सी डी हमारा पावर का कंजप्शन कम करता है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर की। सेवेंटी फोर भाई क्या कह रहा है, पेरिफेरल डिवाइसेस नहीं है, मतलब कॉमन। आप पेरिफेरल डिवाइसेस जानते हो क्या होती हैं, यानी इनपुट आउटपुट दोनों को मिला दिया जाए तो पेरिफेरल बन जाता है। तो पेरिफेरल तो पूछा जा रहा है वो भी कॉमन। अब कॉमन की बात करें जो नहीं है, आप सभी को पता है जो प्राइमरी रूप से जरूरत होती है, आपको पता है माउस की होती है, मॉनिटर की होती है, कीबोर्ड की होती है, लेकिन प्रिंटर का कोई प्राइमरी रूप से जरूरत नहीं है। आपके में प्रिंटर हो कि नहीं हो, मेरे में तो अभी तक नहीं, मेरे पीसी बाकी ऑफिस में है जहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ, बट मेरे पास नहीं है। तो जो प्राइमरी है वो ये होता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव की बात करें, वो डेस्कटॉप कंप्यूटर, जो हमारे डेस्कटॉप होते हैं, जो हमारे पीसी होते हैं, मोस्ट कॉमन पॉइंटिंग डिवाइस, सबसे पावर मतलब पॉइंटिंग डिवाइस कौन सी है? तो पॉइंटिंग डिवाइस की बात करें तो प्रिंटर तो नहीं है, मॉनिटर भी नहीं है, माउस है, तो option number second is the correct answer. Second होगा ना, ठीक है, माउस होगा जी। Last question, question number seventy six, seventy six, which of the following type of monitor is most commonly used with the portable computer? यानी ये रिपीटेड क्वेश्चन है, रिपीटेड, रिपीट हो गया क्वेश्चन, कर चुके हैं भाई इसको, कर चुके कर चुके हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन भाई, सेवेंटी सेवन क्या कह रहा है कि आज का ट्रेंडिंग नहीं पकड़ा तो दिक्कत हो जाएगी, उसी ट्रेंड के आधार पर क्वेश्चन है। यानी the technology recognising human characters such as fingerprints, physical image, iris, voice in use। तो सभी को पता है कि जब हम फिंगरप्रिंट्स की बात करें, फिजिकल इमेज की बात करें, तो हमारा बायोमेट्रिक सिस्टम में यूज होता है। बायोमेट्रिक हमारी कैसी डिवाइस है, बायोमेट्रिक किस प्रकार की डिवाइस है, ये लिख दीजिए कि बायोमेट्रिक के लिए आप बी लिख दीजिए और किस प्रकार की है, इनपुट है तो आई और आउटपुट है तो ओ, दोनों लिख दीजिए। अगर दोनों हैं तो फिर दोनों लिख दीजिए, जो आपको लगे आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। क्वेश्चन नंबर लास्ट है आगे सेवेंटी एट। सेवेंटी एट क्या है? डैश एक डिवाइस है जो कि सुरक्षा को आइडेंटिफाई करता है और उसका ऑथेंटिकेट करने का एक डिवाइस है, उसका नाम है बायोमेट्रिक। बायोमेट्रिक है भाई, ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर होगा third is the correct answer. So आज का ट्रेंडिंग है भाई, ध्यान रखना इस क्वेश्चन को। बाकी जब बायोमेट्रिक की बात करें तो बायोमेट्रिक काम कैसे करता है इसे हम एक क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं। जैसे बायोमेट्रिक में होता क्या है कि बायोमेट्रिक में जो एक्शन की जाती है, यानी बायोमेट्रिक सिस्टम में किसी में जो एक्शन की जाती है उसका एक्सेस का पूरा का लाइक सिस्टम क्या होता है। तो सबसे पहले सिस्टम होता है कि हम क्या करेंगे, जो भी हम उस बायोमेट्रिक में जो आ, सारी चीज़, जैसे हम कोई डेटा है उस डेटा को पहले कैप्चर कराएंगे, कैप्चर कराएंगे और उस डेटा को क्या करेंगे, इनरोल करेंगे। जैसे हमने अपनी फिंगर को कैप्चर कराया, कैप्चर करने के बाद वो हमारे डेटाबेस में क्या हो जाएगा, इनरोल हो जाएगा। इनरोल होने के बाद जब उसे हम एक्सेस करेंगे तो एक्सेस करने पर उसको मैच करेगा, मैच करने पे फिर डिसीजन देगा। अगर मैच हुआ तो उसे इनेबल कर देगा, अगर नहीं हुआ तो आपका क्या करेगा, डिसेबल कर देगा, मतलब परमिशन एक्सेस की नहीं देगा। तो ये चार मेथड होते हैं, मतलब चार बे, मतलब बे बोला जाए या फिर पाथ बोला जाए, पाथ सही होगा, मतलब चार पाथ से हमारा पूरा बायोमेट्रिक सिस्टम काम करता है। पहले कैप्चर करेगा उस डेटा को, कैप्चर करने के बाद स्टोर करेगा आपके डेटाबेस में जाके, स्टोर होने के बाद जब आप उसे एक्सेस करोगे तो मैचिंग का काम करेगा। मैचिंग में जो भी आपने बायोमेट्रिक सिस्टम एक्सेस करने का जो भी पैटर्न लगा उस पैटर्न के आधार पर एक्सेस करेगा और उसके बाद सीधा डिसीजन दे देगा। अगर आप सही हैं तो एक्सेस परमिशन मिल जाएगी, नहीं है तो मना कर देगा। Last question, question number eighty, यानी आईओटी। आईओटी समझते हो, यानी internet, I think internet of thing, I think चलिए, के संबंध में दो सबसे अधिक उपयोग की जाने वाले टच सेंसिटिव कौन सी है? तो टच सेंसिटिव मतलब टच स्क्रीन की बात की जा रही है। टच स्क्रीन की टेक्नोलॉजी आपने पढ़ी थी सर? बिल्कुल पढ़ी थी सर। कैपेसिटिव है और रेसिस्टिव है। Option number first is the correct answer, कोई कंफ्यूजन नहीं है। आगे ये क्वेश्चन बड़ा ट्रेंडिंग है भाई, क्वेश्चन मुझे तो लग रहा है, मुझे अभी देखो एम आर आई पे क्वेश्चन आ चुका है जो कि इस क्वेश्चन का आंसर है। बाकी अल्ट्रासाउंड ये हमारे किस किस प्रोग्राम के अंदर आते हैं? ये हमारे जो डिग्नोस्टिक प्रोग्राम होते हैं, डिग्नोस्टिक डिवाइसेस होती हैं, उनके अंदर आते हैं। जो डिग्नोस्टिक, अभी ये क्वेश्चन तो I think मार्च या मई में आया था, बट डिग्नोस्टिक सॉफ्टवेयर के बारे में अभी जुलाई में आया था। डिग्नोस्टिक में अगर बात करें तो एम I R होता है, एम आर आई होता है, पी ई टी होता है, अल्ट्रासाउंड होता है। ये डिग्नोस्टिक सॉफ्टवेयर, डिग्नोस्टिक डिवाइस या सिस्टम आप बोल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा जो हमारे दिमाग इन सब की हमारे रोग है, थ्री डी आयाम मतलब थ्री डी इमेज रखता है, वो हमारा क्या है, एम आर आई है, एम आर आई। तो ये एम आर आई का संबंध जबकि मेडिकल से होता है, लेकिन है इलेक्ट्रॉनिक, तो इसका मतलब क्यों है? क्योंकि ये डिग्नोस्टिक प्रोग्राम यानी किसी डायग्नोस्टिक का मतलब समझते हो, जो कि मैं सॉफ्टवेयर में आपको बताऊंगा। डायग्नोस्टिक का मतलब, सॉरी डायग्नोस्टिक, डायग्नोस्टिक नहीं डायग्नोस्टिक को अगर मैं मतलब बताऊं आपको तो मतलब होता है जैसे आप किसी का सॉल्यूशन फाइंड आउट कर रहे हो। ये एम आर आई क्या कर रहा है? एम आर आई कहीं ना कहीं सॉल्यूशन ही बता रहा है। आपकी जो प्रॉब्लम है ना, उसका सॉल्यूशन आपको दे रहा है कि आप भैया आपको ये प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है तो फिर आप सॉल्यूशन ढूंढ लेंगे। जब प्रॉब्लम मैं आपको बता दूं कि आपके पेरिफेरल में नंबर नहीं आ रहे तो फिर काम हो गया। क्लियर। क्वेश्चन नंबर बयासी, बयासी भाई क्या कह रहा है, एक pen bar pen type barcode reader होता है जो कि फोटो डायोड पर की मदद से काम करता है, और क्योंकि ये टिप प्रिंटेड कोड एक बार बार और स्थान को पार करता है जी। तो ये किस प्रकार की हमारी लाइट जनरेट करता है, मतलब इंसेंटी ऑफ मतलब इंटेंसिटी, वेवलेंथ, डेंसिटी और वेरिएंस ऑफ लाइट। जी सर कितने क्वेश्चन हैं इस पी डी एफ में? क्वेश्चन ज़्यादा नहीं, अभी पेरिफेरल लगभग हमारा कंप्लीट हो गया है, लगभग एक आध क्वेश्चन और बचे हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। इसके बाद हम सीधा मेमोरी और बचा है, मेमोरी को करेंगे, फिर आगे क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाएगा। चलिए क्या है आंसर, तो option of first is the correct answer, यानी जो हमारा बारकोड होता है, बारकोड के बारे में क्वेश्चन, ठीक है। ईच बार मतलब प्रत्येक बार और उसके बीच में जो स्पेस है ना, तो सोर्स लाइट की मदद से समझने में हेल्प करता है। ऑड वन पूछा, ऑड वन का मतलब समझते हैं inkjet printer, laser, L E D, L C D. L L C D monitor होता है, एल ई डी प्रिंटर होता है, मॉनिटर भी होता है। तो option number fourth is the correct answer.
चलिए next question, question number forty sorry eighty four क्या कह रहा है? Three D graphic three D graphic acceleration, मतलब जो हमारे ईजीपी होती है, ईजीपी में सहायता करने के लिए कंप्यूटर में वीडियो कार्ड संलग्न करने के लिए किस पोर्ट का वीडियो, मतलब वीडियो कार्ड अटैचमेंट करना है तो ना पैरेलल होगा, ये सब ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा। मैंने अभी बताया भी था एक क्वेश्चन में कि हमारे जो वीडियो कार्ड होते हैं उनको अच्छे अटैचमेंट के लिए हम कहीं ना कहीं एजीपी का यूज करते हैं, एजीपी समझते हैं। चलिए बैंक, भाई बैंक आ गया, चेक आ गया, तो एम आई सी आर, आंखें बंद करके चले जाना, पूरा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्लियर। चलिए तो लास्ट क्वेश्चन है हमारी पेरिफेरल डिवाइसेस का। Make the number sorry number pad at the directional directional arrow, ठीक है, प्रेस the key. जी मतलब आपको जो हमारा न्यूमेरिक कीपैड होता है एज अ डायरेक्शनल एरो या फिर नेविगेशन फॉर्म में चालू करना है, किस की के साथ होगा? सर नंबर लॉक के साथ होगा। क्यों? क्योंकि नंबर लॉक ही एक ऐसी की है जो हमारे न्यूमेरिक कीपैड को as a directional as a navigation mode में ऑन और ऑफ करने का काम करती है। और टॉगल की की क्वालिफिकेशन या फिर बोला जाए कि काम ही यही है कि वो हमारे क्या करेगा कि हमारे ऑन और ऑफ दोनों मोड में जाता है। चलिए अब बात करते हैं मेमोरी। मेमोरी काफी इंपॉर्टेंट है, लगभग लगभग दो क्वेश्चन आते हैं। अब दो क्वेश्चन आते हैं, क्या से दो से तीन ही आते हैं, मतलब ज्यादा ही आते हैं। तो सत्तासी क्वेश्चन है भाई। Magnetic tape storage is primarily used, मतलब जो हमारा मैग्नेटिक टैब होता है उसका प्राइमरी रूप से हम यूज क्यों करते हैं, मतलब मैग्नेटिक टैब समझते हो समझते हो डेटा स्टोरेज के लिए यूज होता है। अब डेटा स्टोरेज के लिए यूज होता है लेकिन उसका प्राइमरी यूज क्या है, तो प्राइमरी हम यूज क्यों करते हैं, ऑप्शन पढ़िए, यानी बैकअप के लिए, नए सॉफ्टवेयर इंस्टॉल के लिए बिल्कुल नहीं, शायद कभी स्टार्ट करना करने वाले सॉफ्टवेयर, डेटा प्रोसेस, ये बात भी गलत। तो बैकअप के लिए जितनी भी स्टोरेज डिवाइस होती हैं मोस्ट ऑफ the case में हम क्या करते हैं, डेटा स्टोर करते हैं। जब हमारा डेटा क्रैश हो जाता है, बैकअप चाहिए, तो हम कहीं ना कहीं एक्शन जो हमारी डिवाइस होती है magnet drive, C D, D V D, S D जो भी होती हैं उनका यूज करते हैं। क्लियर। चलिए आगे बात करते हैं question number eighty eight, optical storage technique. Optical, जब हम मेमोरी की बात करते हैं तो मेमोरी में कुछ चीजें फिक्स हैं जिनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में स्वाभाविक है आना ही आना है। पहला है कि मेमोरी का जो हमने फिगर पढ़ा था कि मेमोरी में प्राइमरी होता है, प्राइमरी में जो Type है, सेकेंडरी होता है, सेकेंडरी के जो Type है, जिस प्राइमरी में रैम, रैम के जो Type हैं, रोम, रोम के जो Type हैं, अपने आप में इनके फुल फॉर्म्स जो अपने आप में जनरेट करते हैं। दूसरा आपका सेकेंडरी में जाओगे तो सेकेंडरी में हमने ऑप्टिकल और मैग्नेटिक को डिफाइन किया था। तो ऑप्टिकल में कौन से हैं कि सीक्वेंस है, जो सी डी आता है, सी वी डी से बड़ा डी वी डी, डी वी डी से सी बी आर डी, ऐसे सीक्वेंस चलता है। जब मैग्नेटिक में जाते हैं तो वहाँ पर फ्लैश और हमारे जो टैप और हमारे जो मैग्नेटिक जो हार्ड डिस्क में चले जाते हैं। क्लियर। चलिए तो आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? आंसर होगा option number fourth is the correct answer. साथ ही साथ में जब हमने ऑप्टिकल डिवाइसेस को पढ़ा था तो एक चीज समझी थी कि ऑप्टिकल डिवाइस के साथ कभी कभी हमारा आर, कभी कभी आर डब्ल्यू, कभी कभी रोम और कभी कभी क्या आर एम, रैम लग के आ जाता है। तो इनका मतलब क्या होता है ये भी हमने पढ़ा था, जो कि आगे क्वेश्चन में देखेंगे। बिल्कुल फुल फॉर्म लिख दिया तो फुल फॉर्म सेपरेट पढ़ने की जरूरत नहीं, यहीं से कंप्लीट हो जाता है। Next question S S D, S S D belong to किस Type मेमोरी, मतलब मेमोरी के किस कैटेगरी में आता है? तो ऑप्टिकल में तो नहीं आता, ये बात कंफर्म है। लेजर में भी नहीं आता, मैग्नेटिक फ्लैश में आता है। फ्लैश बेस्ड होता है, फ्लैश बेस्ड मतलब होता है कि इसमें डेटा कभी भी इरेज कर सकते हैं, कभी भी राइट, मतलब आर डब्ल्यू बेस पे काम करता है हमारा एस एस डी। और एस एस डी का अगर हम एच डी डी से कंपैरिजन करें तो काफी ज्यादा स्पीड होती है। और अगर आपके अपनी लैपटॉप में अगर एस एस डी डाल ली तो ये मान के चलना कि आपके कंप्यूटर का जो प्रोसेसिंग स्पीड है ना बहुत तेजी से चलेगा। क्लियर। चलिए आगे, जैसे मेरे इस लैपटॉप में जिसमें मैं क्लास ले रहा हूँ एस एस डी है, बाकी जिस पे मैं काम करता हूँ हार्ड डिस्क ड्राइव है, तो दोनों की स्पीड में मल्टीपल, मतलब एक सिंपल से एग्जांपल से समझ सकते हैं। जैसे मैं अपना वर्किंग पीसी ऑन करता हूँ तो उसे ऑन होने में ही लगभग दो से तीन मिनट लग जाते हैं, जबकि जिस पे मैं काम कर रहा हूँ इसमें एस एस डी है, इसे ऑन करने में मात्र कुछ सेकंड का समय लगता है, पूरा मिनट भी नहीं लगता, सेकंड लगता है। आगे क्वेश्चन नंबर नाइन्टी की बात करते हैं तो नाइन्टी सेकेंडरी स्टोरेज में जानकारी, इंफॉर्मेशन या डेटा जब हम सेव करते हैं तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो राइटिंग कहते हैं। वही राइटिंग लिखना होता है, लिखना। क्लियर। तो लिखना होता है, पढ़ना होता है, कॉपी करना होता है, ये कुछ चीजें हैं जो आपको समझनी होंगी। आगे बात करते हैं next question, question number ninety one. Quickly जल्दी फास्ट हो जाए, कल जितना लंबा सेशन नहीं होगा। क्लियर। आज सेशन जल्दी फिनिश कर दूंगा मैं। डेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन नाइंटी वन है, data that can be stored in RAM. RAM में जो डेटा स्टोर होता है क्वालिटी क्या है, मतलब डेटा को जब रैम में स्टोर किया जाता है क्या करो क्वालिटी है। रैम नॉन वॉलेटाइल होती है, मतलब डेटा को परमानेंटली स्टोर करती है, तो ये बात गलत है, बिल्कुल सरासर गलत है, मतलब अंजाम है, अंजाम लगा रहे हैं रैम पर। लास्ट है, केवल वहां जब तक चालू रहता है, ये बात सही है, मतलब रैम में डेटा चालू रहता है, लेकिन एक बार ऑप्शन देख लेते हैं। बिजली बंद होने पर कुछ मिनट तक डेटा रहता है, ये बात भी गलत है। स्थायी रहता है, बिजली बबल होता नहीं है, तो ये बात भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, सेकंड होगा। तो रैम की क्वालिटी क्या है कि लाइट चली गई तो डेटा भी चला जाएगा, मतलब वॉलेटाइल मेमोरी है। इस पर बेस्ड कुछ और क्वेश्चन है उनको भी करते हैं, जैसे data storage in memory could not be, मतलब आपका जो डेटा जब हम स्टोर करते हैं तो उस डेटा को हम चेंज नहीं कर सकते। तो रैम में डेटा तो चला ही जाता है, कभी भी चेंज कर लो। बाकी फ्लैश मेमोरी में हम आर डब्ल्यू पे काम करती है, आर डब्ल्यू पे, ठीक है ना। और अगर ई पी रोम की बात करें, क्योंकि ई पी रोम मतलब इलेक्ट्रिकल मतलब erasable programmable read only memory, तो इसमें इरेज होता है, जबकि रोम में इरेज नहीं होता। तो आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा, second is the correct answer. मतलब कहने का मतलब यह है कि आपकी मेमोरी में क्वेश्चन फिक्स्ड है, इसमें कोई भी क्वेश्चन सेवन टू एट में नहीं आता। क्यों? क्योंकि इसकी कुछ क्राइटेरिया है कि जैसे रैम पर ही क्वेश्चन आएगा, रोम पे आ जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सी डी डी वी डी पे आ जाएगा, हार्ड डिस्क पे आ जाएगा, तो इसमें ज़्यादा बेस नहीं बनता। अगर ज़्यादा होगा तो मेमोरी यूनिट में चला जाएगा। तो कुछ चीज़ें फिक्स हैं, इसीलिए स्कोरिंग है भाई, आराम से कर सकते हैं। लास्ट है क्वेश्चन नंबर, फ्लैश मेमोरी को हम किस नाम से जानते हैं? फ्लैश मेमोरी, फ्लैश समझते हो, अभी मैंने बताया था कि जो हमारी एस एस डी है वो फ्लैश मेमोरी, फ्लैश मतलब उसमें डेटा आर डब्ल्यू पे काम करता, मतलब इसमें डेटा कभी भी री और राइट कर सकता। तो अगर मैं बात करूं प्राइमरी मेमोरी जो कि रैम होती है, रैम होती प्राइमरी, मतलब जो प्राइमरी तो नहीं होती, तो ऑप्शन प्राइमरी नहीं होती, प्राइमरी का नाम दूसरा है वॉलेटाइल, तो ये भी हटा दो। अब दो ऑप्शन आपके बचे, दो ऑप्शन है टेरिटरी और मैग्नेटिक। मैग्नेटिक में हमने एच डी डी को पढ़ा था, बाकी एस एस डी को हमने फ्लैश मेमोरी में रखा था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा second is the correct answer. Clear? तो कोशिश करना जब क्वेश्चन आए, जब क्वेश्चन में आप फंसो, कोशिश करना ऑप्शन से डीलिंग करने की। चलिए, यानी सेकेंडरी मेमोरी से सी पी यू सूचना को कैसे लेता है, कहने का मतलब है कि जब कोई सेकेंडरी मेमोरी में कोई डेटा है, उस डेटा को एक्सेस करना है सी पी यू को, तो कैसे करेगा? तो क्या वो डायरेक्ट करेगा? तो डायरेक्ट नहीं करेगा। ये सेकेंडरी मेमोरी हमारी, ये हमारा सी पी यू है। सी पी यू को अगर कोई डेटा चाहिए तो सेकेंडरी मेमोरी से पहले क्या है, प्राइमरी मेमोरी में जाएगा, वो प्राइमरी मेमोरी से एक्सेस करेगा। तो कहने का मतलब option number first is the correct answer कि पहले सूचना हमारी मुख्य मेमोरी में ट्रांसफर होगी, उसके बाद सी पी यू हमारा वहां से पड़ेगा। यानी ये क्वेश्चन प्रीवियस पेपर में आया था, उसी से आधार सीधा क्वेश्चन अगले पेपर में पूछ ले। कैसे, यानी सी पी यू सेकेंडरी मेमोरी से सूचना को कैसे पढ़ता है, बस ऑप्शन चेंज कर दिए। यानी डायरेक्ट एक्सेस कर सकता है, बिल्कुल नहीं है। मेमोरी के थ्रू कर सकता है, मेमोरी वो भी कौन सा, रैम। रैम आपको पता है प्राइमरी है, तो प्राइमरी है बिल्कुल करेगा। हार्ड डिस्क के थ्रू, फ्लॉपी डिस्क बिल्कुल नहीं। तो option number second is the correct answer. तो ये चीज आपको समझनी होगी कि सी पी यू सेकेंडरी मेमोरी से डायरेक्ट डेटा नहीं लेता, वो सीधा हमारा रैम से लेता है। अगर रैम से कोई डेटा थोड़ा सा, जैसे आपने पहले से कोई डेटा यूज कर रखा है, तो अगर रैम में वो डेटा है तो रैम से कैश में, कैश में सबसे पहले लेगा, कैश में नहीं मिलेगा तब जाके वो रैम से लेगा, रैम से रैम में सीधा सेकेंडरी मेमोरी से ले लिया जाता है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छियानवे, नाइन्टी, जब प्रोसेसर उनका उपयोग करता है तो डेटा प्रोग्राम कहाँ स्टोर होते हैं? जी मतलब where are data program store the processor them. जी बिल्कुल बता दो।
डेटा प्रोग्राम कहाँ स्टोर होते हैं जब प्रोसेसर उनका उपयोग कर रहा है। तो ये एक चीज मैंने आपको बताई थी कि डेटा प्रो, डेटा प्रोग्राम को आइडेंटिफाई करने के लिए प्रोसेसर का ही हम यूज करते हैं। प्रोसेसर का यूज हो रहा है, प्रोसेसर क्या कर रहा है, हमारे डेटा को आइडेंटिफाई करने के साथ साथ जो हमारा प्रोसेसर और डेटा, जो प्रोसेसर हमारा डेटा प्रोग्राम का यूज कर रहा है वो हमारी मैन मेमोरी में स्टोर होगा, ना कि सेकेंडरी में होगा, क्योंकि प्रोसेसर मतलब सीपीयू, सीपीयू मैंने आपको अभी बताया था कि कहाँ पे स्टोर करता है। Last question, question number ninety seven, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर इनबिल्ड मेमोरी है जो कि डेटा को प्रोग्राम को स्टोर करने का काम करती है? तो इनबिल्ड मेमोरी डेटा को स्टोर, इनबिल्ड का मतलब primary memory, option number second is the correct. मतलब ये भी मेमोरी का अलग मेन मेमोरी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये भी मेन मेमोरी से रिलेटेड क्वेश्चन है। एक और आ गया, क्या है भाई कि निम्नलिखित में से कौन सा डेटा और इंस्ट्रक्शन जो कि सीपीयू की वर्तमान स्थिति में उपयोग किए जाते हैं, बता दो भाई कितना रिले, मतलब एक क्वेश्चन देखो कि ये तीन क्वेश्चन है, तीनों का मतलब एक है, क्या है कि डेटा प्रोग्राम जो रिसेंटली यूज हो रहे हैं, प्रोग्राम कहाँ पे यूज हो, जो यूज कर रहा है, स्टोर कहाँ होंगे, ये भी ये डेटा प्रोग्राम भाई कहाँ स्टोर हो रहे हैं, जो इनबिल्ट मेमोरी है भाई। ये देखो कि डेटा प्रोग्राम कहाँ पे स्टोर हो रहा है, तो मतलब चीज एक ही है भाई। आप सभी को पता है सर प्राइमरी है, प्राइमरी है नहीं, मेमोरी प्राइमरी एक भी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर रजिस्टर्ड के साथ, क्योंकि सबसे प्राइमरी अगर आपके पास कोई डेटा रजिस्टर्ड में नहीं हुआ तो रजिस्टर्ड में नहीं हुआ तो कैश में जाएगा, कैश में नहीं हुआ करंट यूज में होल्ड करता है रजिस्टर्ड जी, क्योंकि होल्डिंग की बात करें तो हम रजिस्टर्ड पढ़ा था हमने, क्योंकि सीपीयू का जो पार्ट है ना सी यू ए एल यू और रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड का काम स्टोरेज का था, क्लियर। चलिए मोस्ट वोलेटाइल, वोलेटाइल का मतलब क्या, लाइट जाने पर डेटा चला जाता है, तो रैम होगा। अब रैम के साथ अगर हम जाएं तो ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, दो ऑप्शन में अब हम कौन सा लगा, मोस्ट वोलेटाइल मतलब जिसमें लाइट गई तुरंत डेटा चला जाएगा, तो ये सबसे वोलेटाइल है, तो एस रैम भी है और डी रैम भी है। अब एस रैम के साथ हम किसको लगाएंगे, डी रैम के साथ कब लगाएंगे, तो ये थोड़ा सा हमें समझना होगा। तो समझने के लिए आपको अगर मैं बता दूं तो जो डी रैम मेमोरी होती है वो मोस्ट क्या होती है, वोलेटाइल होती है। मोस्ट वोलेटाइल क्यों? क्योंकि इसे जैसे अगर आप एस रैम और डी रैम में अगर आपने कंपैरिजन पढ़ा हो तो कंपैरिजन में क्या था, जो कि आगे क्वेश्चन भी है कि जो हमारी एस रैम मेमोरी होती है काफ़ी फास्ट होती है और स्पीड भी अच्छी होती है और इसमें फ्लिप फ्लॉप ट्रांजिस्टर का यूज होता है, इसे बार बार रिफ्रेश नहीं करना पड़ता, मतलब डेटा बार बार चाहिए तो रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं है, जबकि डी रैम में होता है तो डी रैम में कमी है, कमी मतलब कमी है तो डेटा जल्दी लॉस करेगी। Option number second is the correct answer. बाकी क्वेश्चन यहीं से जनरेट होता है कि जो हमारी मेमोरी है उसे बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं होती, हमारा option number first is the correct answer. क्यों? क्योंकि हमारी जो एस रैम होती है, एस रैम को बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें ये जो हमारी एस रैम होती है वो फ्लिप फ्लॉप और ट्रांजिस्टर से मिलके बनी होती है, जबकि जो हमारी डी रैम होती है ये हमारी किससे बनके बनी होती है सर? ये हमारे कैपेसिटर से मिलके बनी होती है। बाकी जो हम दैनिक जीवन में यूज करते हैं वो एस जी रैम होती है। मतलब इन दोनों का कॉम्बिनेशन मान के चलिए के वर्जन आपने सुने होंगे D D R one, D D R two, सारे वर्जन है। बाकी जिनकी जो फुल फॉर्म है, जैसे डी रैम क्या होता है, एस रैम की फुल फॉर्म क्या है, एस जी रैम की फुल फॉर्म क्या है, तो ये फुल फॉर्म अपने आप में एक नया क्वेश्चन जनरेट करता है। मैंने किसी रैम की फुल फॉर्म का क्वेश्चन नहीं पूछा, लेकिन क्वेश्चन आपको लेके चलना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो कौन सी मेमोरी जो कैपेसिटर से बनी होती है और बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत पड़ती है, जो मैंने आपको अभी बताया था sir option number D first is the correct answer. फिर डी रैम जो होती है कैपेसिटर से बनी होती है, इसलिए बार बार उसे रिफ्रेश करना पड़ता है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, ये भी आ, मैंने मल्टी टाइम करा दिया भाई कि कई बार रिफ्रेश करने की जरूरत पड़ती है, कई बार तो हमारा डी रैम होगा। अब देखो डी रैम नहीं पूछा, डी का फुल फॉर्म कर दिया, तो कैसे क्वेश्चन चेंज हुआ है ये आपको समझना होगा। क्लियर? तो बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत पड़ रही तो मतलब डी रैम होगा। आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन, भाई क्या कह रहा है, वन रीड ओनली मेमोरी के रेफरेंस। अब इस प्रकार के क्वेश्चन का ट्रेंड ज्यादा चल रहा है, स्टेटमेंट में क्वेश्चन जरूर पूछ रहे हैं। तो रीड ओनली मेमोरी, अब रीड ओनली मेमोरी के बारे में जो आपने पढ़ा है ना उसे माइंड में रखो, ऑप्शन पढ़ो। ऑप्शन क्या कह रहा है कि कंप्यूटर शुरू करने के लिए जो रोम इंस्ट्रक्शन होते हैं वो हमारे रोम में स्टोर होते हैं, बिल्कुल सही है। रोम हमारा वॉलेटाइल है, तो ये बात गलत है, क्योंकि इस क्वेश्चन का सत्य पूछा जा रहा है तो सत्य हो जाएगा option number first is the correct answer. ठीक है, बाकी एक बार ऑप्शन पढ़ लेते हैं। रोम चिप केवल कंप्यूटर में होती है, तो ये बात भी गलत है। रोम में स्टोर की गई जानकारी अस्थायी मतलब टेम्परेरी होती है, तो ये बात भी गलत है। मतलब ये तीनों ऑप्शन गलत है, बाकी फर्स्ट ऑप्शन सही है जो कि इस क्वेश्चन का आंसर है। बाकी इनको भी सही बना सकते हैं, क्योंकि रोम रोम मतलब रोम में क्या होता है, हमारी डिवाइस को जो इंस्ट्रक्शन होते हैं, कैसे हमारी डिवाइस लोड करेगी, मतलब जो हमारा एम्बेडेड सॉफ्टवेयर होता है जो हमने पढ़ा था, बायोस जिसे बोलते हैं, फर्मवेयर जिसे बोलते हैं, फर्मवेयर फर्मवेयर इसी में स्टोर रहता है। बाकी जरूरी थोड़ी कि रोम हमारी इसी डिवाइस है, बाकी जितनी भी हमारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है सब में अवेलेबल होता है। क्लियर? आगे स्टोरेज की अगर कैपेसिटी की बात करें तो स्टोरेज कैपेसिटी में सबसे कम लोएस्ट स्टोरेज किसका है, तो floppy disk, C D, V R D, D V D। तो आप सभी को पता है अगर फ्लॉपी डिस्क की बात करूं, फ्लॉपी डिस्क में तो सीडी का आपको लगभग सत्तर सात सौ एम बी है, और वी आर डी की बात करें, वी आर डी मतलब पच्चीस जी बी। ये मैं आपको एक बार रफ करके बता देता हूँ, रफ करके बता देता हूँ, रफ से सही हो जाएगा। देखो अगर मैं सीडी की बात करूँ तो सेवन हंड्रेड एम बी होगा, और अगर आप वी आर डी की बात करें तो ट्वेंटी फाइव जी बी होगा, और डी डी वी डी की बात करें तो one seven point five seven sorry four point seven G B होगा। और बाकी फ्लॉपी डिस्क की बात करें I think one point four four M B होता है। ये थोड़े इसको चेक कर लेना। तो यही हमारी सबसे लोएस्ट स्पीड, सबसे कम स्टोरेज कैपेसिटी होगी। क्लियर। आगे सी डी ने आ, किसका स्थान लेता, मतलब सी डी जब आई थी तो किसको रिप्लेस करके आई थी, तो सभी को पता है डी वी डी आई थी। मतलब पहले सी डी आया, सी डी, फिर डी वी डी और फिर बी आर डी, ऐसे याद रख। आगे question number one hundred six, one hundred six भाई क्या कह रहा है, dash user modification read only memory है, मतलब यूजर इसे मॉडिफाई कर सकता है, जो कि यूजर को एक एप्लीकेशन में डेटा स्टोर करने के लिए बार बार मिटाने और पुनः लिखने की परमिशन देता है। मतलब रोम का Type है, रोम है तो रोम का सिर्फ एक ही Type है। Option number first is the correct answer. बाकी अगर आप ऑप्शन पढ़ते हैं तो ऑप्शन आंसर हो ही नहीं सकता था, इसलिए मैं कह रहा हूँ तो आपका मतलब मेमोरी है, मेमोरी में भी कौन सा हमारा मेमोरी के जितने भी क्वेश्चन है मोस्ट ऑफ the case में सारे हो जाएंगे, बस आप प्रैक्टिस करके जाओगे तो। बाकी इस लेक्चर के बाद आपको प्रैक्टिस की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी जैसे ये डबल ई पी रोम है जो कि हमारे फ्लैश मेमोरी की तरह काम करता है, मतलब आर डब्ल्यू पे बेस्ड होता है। और बाकी जैसे ई पी रोम होता है, पी रोम होता है, इनके बारे में भी आपको पढ़ना होगा। स्लोएस्ट मेमोरी जिसकी स्पीड कम होती है, स्पीड आप सभी को पता है, स्पीड का मेजरमेंट भी देख लेना। स्पीड का मेजरमेंट जैसे हमने एक फिगर पढ़ाया था कि सी पी यू के पास में रजिस्टर्ड होता है, रजिस्टर्ड से कैश होता है, कैश से हमारा प्राइमरी मेमोरी आते है, प्राइमरी के बाद सेकेंडरी आता है। ये हमने फिगर पढ़ा है। इस फिगर से हमारी स्टोरेज और कैपेसिटी और स्पीड ये तीनों मतलब दोनों डिफाइन होती है। अगर स्पीड की बात करें तो सबसे ज़्यादा स्पीड जैसे जैसे आप बढ़ते जाओगे इधर मतलब सी पी यू से दूर चलते चले जाओगे तो स्पीड कम होती जाएगी, स्टोरेज बढ़ता जाएगा। अगर सी पी यू के नज़दीक आती हैं, जैसे सेकेंडरी से अगर प्राइमरी में कंपैरिजन करो तो प्राइमरी की स्पीड ज़्यादा होगी लेकिन स्टोरेज कम होगा। इसी प्रकार सेकेंडरी का अगर कंपैरिजन की बात करो तो स्टोरेज ज़्यादा होगा, स्पीड कम होगी। तो यहाँ पे स्पीड की बात करें तो स्पीड देखो, स्पीड कैश की ज़्यादा है, रैम की ज़्यादा है। अब ये दोनों ये दोनों हमारी हार्ड डिस्क मतलब ये सेकेंडरी मेमोरी है, सेकेंडरी मेमोरी टैप की कम होगी, टैप की कम होगी, ठीक है ना। कुछ कुछ ज़्यादा नहीं है, दो घंटे का मुश्किल से सेशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फास्टेस्ट और मतलब स्मॉलेस्ट और सबसे छोटी और फास्ट मेमोरी होती है। तो मैंने जो अभी फिगर पढ़ाया था उसी फिगर से मैच करिए। तो सी डी सेकेंडरी मेमोरी है, D RAM S RAM हो गया, तो रैम से भी हमारा छोटा होता है रजिस्टर, क्योंकि रजिस्टर जितना सीपीयू के नज़दीक होगा उतना फास्ट होगा। रजिस्टर सबसे नज़दीक होता है, फिर कैश आता है, फिर रैम आता है, फिर हमारा सेकेंडरी आता है। क्लियर। आगे बात करते हैं कि फास्टेस्ट एक्सेस टाइम होता है जो कि डेटा को, अब ये बस देख लो फास्टेस्ट एक्सेस टाइम, अब ये सेकेंडरी मेमोरी का ही, अब इनमें से कैसे निकालोगे सबसे फास्ट, तो मैग्नेटिक हमारी स्लो हो गई, सीडी उससे फास्ट हो गई। अब इन दोनों में कंपैरिजन करोगे तो इन दोनों में कंपैरिजन अभी बताया था एस एस डी हमारी फास्ट होती है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर एक सौ दस, एक सौ दस में क्या कह रहा है, बिजली बंद होने पर डेटा को बरकरार रखता है तो नॉन वोलेटाइल होती है। कैसी? नॉन वोलेटाइल, मतलब डेटा इरेज ना हो, बिजली चली जाए तब भी, तो वॉलेट नॉन वोलेटाइल, वोलेटाइल में डेटा चला जाता है। ये दोनों चीजें हमने देखी थी। एक सौ एक वही क्या कह रहा है, यदि आपके कंप्यूटर में पाँच सौ बारह एम बी का एक रैम है और एक वन जी बी का रैम है, तो दोनों रैम की कुल कैपेसिटी कितनी होगी? तो दोनों को बस ऐड कर दो, कुछ मत करो। अब ऐड करोगे तो ये आपका एम बी में है, ये आपका जी बी में है, तो दोनों में से एक को कंपैरिजन कर लो। या तो आप वन जी बी को वन जी बी को आप एम बी में एम बी में वो कर लो, क्या बोलते हैं ट्रांसलेट। अगर एम बी में देख लो भैया, एम बी में क्वेश्चन ऑप्शन है या जी बी में, या फिर आप पाँच सौ बारह को क्या करो जी बी में, पाँच सौ बारह एम बी को जी बी में ट्रांसलेट कर लो। दोनों ऑप्शन है भाई आपके पास, जो आपको अच्छा लगे। अगर आप इसे जी बी में करोगे तो ये zero point five G B हो, मतलब आधा जी बी के बराबर होगा। अगर ऐसे आप एम बी में करोगे तो एक हज़ार चौबीस एम बी के बराबर होगा। तो डिपेंड करता है आप किसी में भी करोगे, कंपैरिजन आपका हो जाएगा। तो ऐड कर लीजिए, जी बी करोगे तो टू पॉइंट मतलब सवा जी बी है, तो जो कि गलत है, ऑप्शन जी बी में तो नहीं होगा, एम बी में ही होगा। तो एम बी में मतलब एक जी बी हमारा एक हज़ार चौबीस हो गया और पाँच सौ बारह एम बी और हो गया, दोनों को ऐड करोगे तो लगभग पंद्रह छत्तीस हो गया, पंद्रह छत्तीस एम बी। ऑप्शन देखिए तो option number C is the correct answer. तो मेमोरी कैपेसिटी बस एडिशन हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। ऑक्सिलरी मेमोरी नहीं है, ऑक्सिलरी मेमोरी समझते हो, मतलब ऑक्सिलरी मेमोरी को हमने डेफिनेशन डिफाइन किया था सेकेंडरी मेमोरी के आधार पर। तो सेकेंडरी मेमोरी आपको रैम प्राइमरी है जो कि इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। बाकी हार्ड डिस्क, डी वी डी और ब्लू रे डिस्क ये हमारी सेकेंडरी मेमोरी है जो कि ऑक्सिलरी कैटेगरी में आती हैं। तो option number first is the correct answer. Last है कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको बताना है। स्टेटमेंट सही है मतलब बाइट एक सिंगल बिट्स बाइनरी नंबर है, गलत है भाई, क्लियर। तो bits represent the grouping digital number, ये बात सही है। एट एट अंक बाइनरी बाइट होता है, मतलब eight binary digit digit binary number is byte होता है, एट डिजिट बाइनरी बिट होता है। तो ये स्टेटमेंट दोनों मुझे गड़बड़ लग रहे हैं, लेकिन दोनों ऑप्शन में से अगर आप ऑप्शन नंबर ती थर्ड को थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं तो कहीं ना कहीं आपको एक चीज नजर आती है। एक चीज नजर क्या है, आप देखो दो ऑप्शन मुझे मिल रहे हैं जो कि सही हो सकते हैं, या तो आपका ऑप्शन नंबर वन सेकंड या थर्ड। अगर आप सेकंड को देखोगे तो बिट रिप्रेजेंट ग्रुपिंग, जो हमारी बिट होती है, बिट वो डिजिटल नंबर के, मतलब जो हमारा बिट डिजिटल नंबर के ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है, बिट नहीं करता, बिट्स करता है। क्योंकि बिट में तो एक ही होता है, या तो जीरो होगा या वन होगा, दोनों में से एक होगा, दोनों नहीं होंगे, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। बाकी ऑप्शन नंबर थर्ड को देखोगे तो eight digit eight digit binary one byte होता है, ये बात सही है। वन बाइट इक्वल्स टू क्या पढ़ा था हमने, एट बिट्स होता है डिजिटल नंबर, तो ये बात सही है, तो option number third is the correct answer. आगे question number one forty one fourteen की बात करें तो फोर निबल फोर निबल अगर वन निबल की बात करूँ, कंपैरिजन आपने पढ़ा था, मेमोरी आपको याद है, वन निबल इक्वल्स टू क्या पढ़ा था सर, एक मतलब चार बिट्स के बराबर होता है, चार बिट्स के बराबर होता है, चार निबल मतलब चार का मल्टीप्लाई और कर दो तो सिक्सटीन हो जाएगा। अगर मेमोरी की मैं मतलब मेमोरी का अगर क्रॉनिकल ऑर्डर बताऊं, जो आपका क्रॉनिकल ऑर्डर होता है और उसे डिफाइन करूं तो सबसे छोटा होता है बिट, बिट से निबल आया, निबल से वाइट, वाइट से किलोबाइट, किलोबाइट से मेगाबाइट जिसे एम बी बोलते हैं, फिर गीगा, टेरा, पेटा, ऐसे चलते चलेगा। अगर आपको इतना पता है कंफर्म है। बाकी जैसे वन बाइट आपका जो वेट होता है, बिट में दो डिजिट होते हैं, या तो जीरो होगा या वन होगा, दोनों में से एक होगा। अगर निबल में जाते हैं तो निबल में एक निबल चार बिट्स के बराबर होता है, one byte equals eight bits होता है, और one K B equals to one thousand twenty four bit byte के बराबर होता है। ये कंपैरिजन आपने जो मेमोरी का यूनिट एक टेबल दिया था, टेबल आपने I think आपको पता होगा। क्लियर। चलिए तो ये हो गया, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड। बाकी आगे बढ़ते हैं, अब सेम क्वेश्चन है, टू बाइट इक्वल्स टू कितने बिट्स होते हैं, तो वन बाइट पता है सर, बिल्कुल पता है, अभी आपने बताया था कि वन बाइट इक्वल्स टू होता है एट बिट्स होता है, एट एट बिट्स होता है और दो है, जब एक बराबर आठ है तो दो बराबर सा सोलह होगा, तो option number first is the correct answer. Clear. चलिए आगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन मतलब एक सौ सोलह भाई क्या कह रहा है, आपके कंप्यूटर में सी वन और सी टू दो रैम चिप हैं, सी वन की जो कैपेसिटी है वो चार हज़ार छियानवे मतलब चार सौ four thousand ninety six M B है, और दूसरी की कैपेसिटी है आपकी चार जी बी। तो इन दोनों का, इस दोनों के बारे में स्टेटमेंट क्या होगा, यानी इन दोनों की जो स्टोरेज कैपेसिटी उसमें कंपेयर्ड कंपैरिजन नहीं कर सकते, तुलना नहीं कर सकते, तो ये बात गलत है, बिल्कुल तुलना कर सकते हैं क्योंकि एम बी और जी बी में है, बिल्कुल करेंगे। बाकी अगर बात करोगे स्टोरेज कैपेसिटी सी और हमारा जो सी सी वन है सी टू से कम है और सी टू सी वन से कम है और दोनों बराबर है, दोनों बराबर है तो तरीका क्या है, या तो आप इस फोर जी बी को एम बी में कन्वर्ट कर लो या फिर इस एम बी को आप जी बी में कन्वर्ट कर लो, जो भी तरीका आपको अच्छा लगे आप उसमें कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो वन जी बी इक्वल्स टू आपने पढ़ा था कि वन जी बी बराबर सर क्या होता है, सर एक हज़ार चौबीस होता है एम बी, एक हज़ार चौबीस होता है। तो चार जी बी की बात कर रहा है तो चार का मल्टीप्लाई कर दो, कितने का, चार का। जब चार का मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, तो चार हज़ार छियानवे एम बी आएगा। तो चार हज़ार छियानवे ये हमारा सी वन था, ये सी टू हमारा चार हज़ार छियानवे आएगा। तो एम बी बराबर, तो यानी दोनों की कैपेसिटी क्या है, सेम है, बस कंपैरिजन आना चाहिए आपको। चलिए ऐसे ये है sixty four, sixty four megabyte इसके बराबर होगा। तो सिक्सटी फोर, पहले तो वन एम बी आपको पता होना जरूरी है कि एक एम बी बराबर क्या होता है सर, एक एम बी बराबर एम बी से छोटा क्या होता है सर, एक हज़ार चौबीस के बी। एक हज़ार चौबीस को आप टू टू की पावर टेन के बी लिख सकते हो सर, बिल्कुल लिख सकते हैं। क्लियर। चलिए चौंसठ आपको पता है कि चौंसठ का मतलब क्या होता है, चौंसठ मतलब होता है टू की पावर सिक्स। क्या होता है, टू की पावर सिक्स। ये हमारा के बी में आ गया एक, टू की पावर टेन के बी आ गया, टू की पावर टेन के बी आ गया। तो इसका मतलब क्या है, अब आगे और छोटा करो, क्योंकि के बी में क्या लिखा है, अगर आप के बी में देखोगे तो के बी में आपका ये लिखा है, एक के बी में ये लिखा है, सिक्स तो नहीं होगा, ये ऑप्शन हट जाएगा, सिक्स नहीं होगा। और बाकी देखो टू की पावर टेन के बी ये हो गया, एक वन जी वन एम बी का हो गया, और बाकी चौंसठ के लिए हम ये करते हैं। तो जब पावर ये जब सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे, टू की पावर सिक्स मल्टीप्लाई टू की पावर टेन के बी, इनका मल्टीप्लाई करोगे तो टू की पावर टोटल सिक्सटीन आएगा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, second is the correct answer. बाकी और भी कंपैरिजन में आप आ, ले जा सकते हो, और भी कंपैरिजन आप आराम से कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, करोगे कंपैरिजन आपको मिल जाएगा। क्लियर। चलिए कैश मेमोरी इंट्रोड्यूस, मतलब कैश मेमोरी को किस Generation में इंट्रोड्यूस किया गया था ये बता दीजिए भाई। मतलब मेमोरी का अगर आप क्लासिफिकेशन करोगे वो भी कंप्यूटर Generation के आधार पे, जैसे पहली मेमोरी में आपका पेपर टैप आया था, दूसरी Generation में आपका क्या था, Generation में हमारा मैग्नेटिक टैब आया था, टैप, पेपर टैप, ये paper punch card, punch card भी एक मेमोरी डिवाइस होती है, ये भी ध्यान रखना। पंच कार्ड भी आपकी एक मेमोरी है जो कि फर्स्ट Generation में यूज होती थी। अब बताना ये कि कैश मेमोरी किस में आई थी, तो कैश मेमोरी के Generation लिख दीजिए। सर कितने क्वेश्चन और हैं, ज़्यादा नहीं है भाई, क्वेश्चन है मुश्किल दस क्वेश्चन और बचे हैं, आराम से हो जाएंगे, टेन मिनट से ज़्यादा समय नहीं लगेगा। क्लियर। चलिए तो कौन से Generation में कैश मेमोरी आई थी sir, option number third, third is the correct answer, third generation में आई थी, तो ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी utility copy backup to selected entire data. बिल्कुल मैंने आपको बताया भी था कि आप आ, मतलब किसी बैकअप रखना चाहते हैं अपनी फाइल का या डेटा का, तो हार्ड ड्राइव अदर प्रकार के हार्ड ड्राइव या टैब का यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आपको बैकअप के लिए करते हैं। किसके लिए? बैकअप के लिए करते हैं। बैकअप चाहिए तभी तो हम अदर डिवाइस में, एक्सटर्नल डिवाइस में हम फाइल या डेटा रखते हैं, बाकी कोई तरीका है नहीं। ट्वेंटी वही क्या कह रहे हैं कि स्पेशल चिप है जो कंप्यूटर में अन्य कंप, आ, आ, अन्य हार्डवेयर भागों को कम्युनिकेट करने की परमिशन देता है। मतलब स्पेशल चिप होता है विद the instruction, जिसमें इंस्ट्रक्शन होते हैं जो कि कंप्यूटर को बाकी अदर डिवाइस के पास साथ कैसे कम्युनिकेट करना है ये सारे इंस्ट्रक्शन होते हैं। तो वो हमारे किस में होते हैं सर? रैम में होते हैं, किसमें सॉरी रोम में होते हैं, क्योंकि रैम का यूज हम करते हैं प्राइमरी यूज के लिए। तो ये तो प्राइमरी यूज नहीं है, किस डिवाइस से कैसे मतलब इंटरेक्ट करेगा हमारे कंप्यूटर, ये हमारा रोम ही डिफाइन करेगा। बाकी चिप है नहीं ना, तो इस आ, मतलब स्लॉट ये चिप है ना मदरबोर्ड चिप है। तो ऐसे भी आप आंसर देख सकते हैं, तब भी आप आंसर निकल आता। सबसे बड़ा मेमोरी साइज कौन सा है? सबसे बड़ा मेमोरी साइज जो अभी मेमोरी मैंने यूनिट के आपको साइज बताए थे कि सबसे छोटा बिट होता है, फिर उससे बड़ा निबल, निबल से byte, K B, M B, M B का जी बी, जी बी से टी बी से पी बी, ऐसे गए थे। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो के बी है, जी बी है, एम बी है, टी बी है। सबसे बड़ा क्या हो जाएगा सर? सबसे बड़ा टी बी हो जाएगा। अगर आपको ऐसे पता है तो ऐसे पता है। अभी रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया था ये कि आपको मेमोरी का जो ऑर्डर है, जो ऑर्डर है उस मेमोरी का जो सबसे छोटे ऑर्डर के हिसाब से आप बड़े ऑर्डर के मेमोरी यूनिट से अरेंज करिए, वो भी असेंडिंग ऑर्डर, छोटे से जाओगे बड़े की तरफ। तो छोटा होता है बिट, छोटा बिट के बाद क्या आता है, ये व्हाइट वाला ऑप्शन चला जाएगा। बिट के बाद व्हाइट आता है, व्हाइट आता है, व्हाइट आता है, किलोबाइट आता है, किलोबाइट, किलोबाइट, किलोबाइट से एम बी आता है, एम बी, तो ये गीगा वाला चला जाएगा। एम बी के बाद जी बी आता है, जी बी, तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा correct answer. Question number twenty three, twenty three भाई क्या कह रहा है, वन ट्वेंटी थ्री क्या कह रहा है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है, वो भी रैम के संबंध में। मैंने बोला ना इस प्रकार के क्वेश्चन जरूर पूछे जा रहे हैं, ये ट्रेंडिंग है भाई। तो आज का मतलब ये रैम के संबंध में गलत है। रैम की बात करें तो RAM is directly access by C P U, ये बात बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। रैम वॉलेटाइल नेचर होती है, रैम वॉलेटाइल होती है, ये बात भी सही है। RAM is to data currently process by the C P U, ये बात भी सही है। मैंने सी पी यू जो करंटली प्रोसेस कर रहा है डेटा या मतलब जो डेटा है या फिर स्टोरेज है उसके लिए यूज होता है रैम का, ये बात सही है। RAM is the part of the secondary memory, ये बात गलत है, गलत है, यही हमारा आंसर होता है, गलत ही पूछा था जो हमें निकालना था। आगे बात करते हैं one twenty four, one twenty four का क्या है, प्रत्येक एट बिट्स के आ, के वन ट्वेंटी एट वर्ड के कैपेबिलिटी मतलब जो क्षमता है, तो रैम रैम के लिए कितने एड्रेस बाइट्स की जरूरत होगी।
मतलब क्या है आपका, वह एट बिट्स का प्रत्येक मतलब वन ट्वेंटी वर्ड है, उनके लिए आपको एट बिट का प्रत्येक मतलब one twenty word of eight bits, मतलब प्रत्येक एट बिट्स के वन ट्वेंटी शब्द को, मतलब प्रत्येक एट बिट्स का वर्ड है, मतलब एट बिट्स का वर्ड स्टोर करना है और टोटल हमारे पास एक सौ अट्ठाईस वर्ड है, उनको स्टोरेज के लिए हमें कितनी कैपेसिटी की जरूरत पड़ेगी। बिट है तो बिट का मतलब क्या होता है, तो बिट का मतलब होता है टू। अब टू की पावर कितनी होगी कि आपका वन ट्वेंटी एट हो जाएगा, टू की पावर सेवन कर दो तो आपका वन ट्वेंटी हो जाएगा, टू की पावर सेवन वन ट्वेंटी, तो आपकी कैपेसिटी जो रैम की होगी वो टू की पावर सेवन ही होगी। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, third is the correct answer. One twenty five यानी ईच ट्रैक, मतलब हार्ड डिस्क के जो प्रत्येक ट्रैक होते हैं वो एक मतलब विजुअल विजुअल बोला जाए कि मतलब आ, क्या होते हैं, इन इन विजुअल वी शेप के आकार का एक खंड होता है, ये क्या कहते हैं, हार्ड डिस्क का एक ट्रैक होता है। ट्रैक आपने पढ़ता है, ये ट्रैक होता है। अब इस ट्रैक के प्रत्येक खंड ऐसे खंड होते हैं, ऐसे डिवाइड, हम क्या कहते हैं, सर सेक्टर कहते हैं। ट्रैक तो खुद होगा ही नहीं। वन ट्वेंटी एट हार्ड डिस्क का जीरो सेक्टर, जीरो सेक्टर क्या है, इंटरनल है मतलब इनर पार्ट है या आउटर पार्ट। वो हार्ड डिस्क का जो फर्स्ट पार्ट होता है, हार्ड डिस्क में अगर आप स्टोरेज कैपेसिटी की बात करोगे तो आपके हार्ड डिस्क में ही आपका एम बी आर स्टोर होता है। अब मेरा सवाल आपसे ये बहुत देर से सवाल नहीं पूछा है, सवाल एक है जो एम बी आर होता है, M B R, M B R का फुल फॉर्म है वो आप बता दीजिए, साथ ही साथ में या फिर आप ये बता दीजिए कि एम बी आर का यूज हम करते कहाँ हैं, ये बताओ। अब जो जीरो सेक्टर होगा वो इनर होगा या आउटर होगा, मतलब बाहरी होगा या फिर आंतरिक होगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मतलब आउटर होगा, बाहरी होगा, जीरो ट्रैक, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ये बाहरी है तो बाहरी मतलब first track of the of the hard disk हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी सेवन की बात करें, वन ट्वेंटी सेवन है मतलब जो हमारी ऑप्टिकल डिस्क है, जिसे सी बी सी डी या बी आर डी की बात करते हैं, उनके दो ट्रैक के बीच में जो स्पेस है ना उसे हम किस नाम से जानते हैं, तो उसे जानते हैं ट्रैक पिच के नाम से। Option number fourth is the memory, sir memory buffer registered M B R, master boot record, ये बात सही है। मेमोरी बफर ये भी होता है, मास्टर बूट रिकॉर्ड होता है। किसमें यूज होता है, बूटिंग, बूटिंग आ रहा है भाई, बूटिंग आ रहा है, बिल्कुल सही।
Question number one twenty eight, one twenty eight क्या कह रहा है? सूचना जो कि फास्टेस्ट आप क्या कर सकते हो, सबसे तेज एक्सेस कर, तेज, सबसे तेज भाई फ्लॉपी डिस्क मैग्नेटिक टैब सबसे तेज इनमें से नहीं है, सी हार्ड डिस्क में सबसे तेज जाएगा, हार्ड डिस्क के भी तेज हमारा एस एस डी होता है, क्या एस एस डी, अभी ये क्वेश्चन में भी पूछा। Last question one twenty one twenty nine क्या है, यानी ट्रांसड्यूसर जो कि ऑडियो वीडियो इमेज डेटा को एक छोटे कोडिक में क्या करता है, इनकोड करने का काम करता है। ये मैंने आपको पढ़ाया भी था, किसमें पढ़ा था, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के अंदर पढ़ाया कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में आपका कोडेक यूज होते हैं। कोडेक आपका ऑडियो कोडेक भी होता है, वीडियो कोडेक भी होता है, और वीडियो कोडेक के ये ट्रांसड्यूसर होते हैं जो कि आपका डेटा को कोडेक फॉर्म में काम करते हैं। ये कोडेक का मतलब क्या होता है, काफी से सोच रहे होंगे सर ये कोडेक क्या होता है। कोडेक मतलब होता है, कोडेक मीन्स के डेटा को कंप्रेस्ड या डिकम्प्रेस करने का काम करेगा। कंप्रेस और डिकम्प्रेशन से संबंध है, तो option number first is the correct answer, क्योंकि जब तक आपको कोडेक का मीनिंग डिफाइन नहीं होगा तब तक क्वेश्चन का आप आंसर नहीं लगा सकते, ये बात परम सत्य है। आगे बात करते हैं the process of preparing a floppy disk in initial use, मतलब आप किसी भी डिवाइस को अगर आप इनिशियल मतलब प्रारंभिक यूज के लिए तैयार करना चाहते हैं तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, असेंबलिंग, ट्रांसलेटिंग, पार्सरिंग या फिर फॉर्मेटिंग। क्विकली बता दीजिए। बाकी जो क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी नाइन है ध्यान रखना, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो जो आपका टेलीग्राम मतलब सॉरी आपके इस चैनल पर भी पढ़ा है वीडियो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, उसमें देखना मैंने कोडेक को कंप्लीट पढ़ाया है। अगर आप कोडेक को इतना समझते हो ना, कोडेक शब्द लिख लेना, कोडेक, आगे लिख लेना कंप्रेसर, मतलब कंप्रेस या डिकम्प्रेस, दोनों को लिख लेना, दोनों यही प्रोसेस काम करता है, इतना सफिशिएंट है फिर आपको वीडियो पढ़ने के लिए। लास्ट क्वेश्चन है भाई आज के लेक्चर का वन थर्टी वन क्या है, यानी standard single sided single layer D V D hold, मतलब जो हमारा डी वी डी का स्टैंडर्ड जो साइज है वो भी सिंगल साइड सिंगल लेयर है, वो बता दीजिए आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर क्या होगा। जी बी में है ये बात कंफर्म है, सी डी का एम बी में होता है और हमारा बी आर डी का पच्चीस सिंगल लेयर होता है। डुअल लेयर की बात करेंगे तो हमारा फिफ्टी जी बी होता है, पचास जी बी होता है। Clear? Most of the case में आज अगर आप देखोगे तो लगभग लगभग अगर मैं क्वेश्चन का डेफिनेशन दूं कि लगभग आपने किस क्वेश्चन किया आज के सेशन से, तो ये मान के चलिए कि लगभग चार और चार आठ, मतलब आठ से दस क्वेश्चन का डेटा आज का लेक्चर कंप्लीट कर देता है। आठ क्वेश्चन तो मिनिमम मान के चलिए, मिनिमम हो जाते हैं, कभी कम भी हो जाता है, सेवन टू टेन भी ले सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं, सेवन टू टेन मिनिमम। तो ये रेंज होती है जो आज का सेशन डिफाइन करेगा। बाकी कल का जो लेक्चर है जिसमें हम सॉफ्टवेयर के बारे में बात करेंगे, सॉफ्टवेयर के अंदर हम software, operating system, Windows, Linux, इनके बारे में बात करेंगे। और यही वो कल का सेशन है जो सेवन टू एट क्वेश्चन को भी अपने आप में रखता है। सेवन टू एट सॉफ्टवेयर से भी आते हैं, जो कि लाइनक्स एक अच्छा टॉपिक है। बाकी आगे जो इंटरनेट होगा, इंटरनेट में तो बहुत, और इंटरनेट में तो उतने सेवन टू एट की टॉपिक्स भी, बाकी उसी इंटरनेट वाले में हम मिसलिनियस टॉपिक भी कर लेते हैं। कंप्रेशन हो गया, या फिर आपका जो वर्चुअल असिस्टेंट हो गया, आपका स्ट्रीमिंग हो गया, ये सेवन टू एट वाले टॉपिक पर भी। तो आज का सेशन कैसा लगा ये आप लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सेशन अच्छा लगा तो बाकी स्टूडेंट के साथ भी शेयर कर सकते हैं। बाकी कोई क्वेश्चन, कोई डाउट, कोई भी क्वेरी है, कोई भी कॉन्सेप्ट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। जिन लोगों को कोई सवाल है तो वो बने रहिए। बाकी जो लोग जाना चाहते हैं उनके लिए मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से धन्यवाद कि आपने हमारा साथ दिया, आप अभी तक बने रहे, मैं आपका आभारी हूँ। बाकी कोई कमेंट है तो दो मिनट का समय लूँगा, आपके का जवाब दूंगा। जी कॉम्प्लीमेंट्री कल पढ़ेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री सी एम ओ एस कल पढ़ेंगे कल, क्योंकि ये सी एम ओ एस हमारा बूटिंग में यूज होता है। बूटिंग में किसमें? बूटिंग में यूज होता है, इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में sir very nice session, thank you thank you. बाकी कोई डाउट, बाकी जो बताया ना, जो मैंने बोला है ना, उस पर भी विशेष ध्यान देना। ऐसा नहीं है कि सर ने जो क्वेश्चन यहाँ पर रखे वही आपको याद करने, वो क्वेश्चन तो इम्पोर्टेंट है, उनका फेस भी मैंने आपको समझाने का प्रयास किया कि कैसे कैसे फेस बन सकता है। बाकी जो मैंने जो बोला है ना उस पर भी विशेष ध्यान देना। वो सबसे जो कंफ्यूजन जाएगा या तो वो डिवाइसेस में जाएगा, मेमोरी में तो बिल्कुल नहीं जाएगा, जो पढ़ा यहाँ से सफिशिएंट हो जाएगा। और जाने का अगर चांस है ना तो जो हमने डिवाइसेस पढ़ी थी, डिवाइसेस मतलब डिवाइसेस में जाने का, या फिर जो हम जब फंडामेंटल में जाते हैं तो फंडामेंटल में जो कंप्यूटर आर्किटेक्चर होता है वहाँ से कहीं ना कहीं सेवन टू एट के जो टॉपिक्स आते हैं उनमें फंसने का आपका चांसेस रहता है। ठीक है, चलिए ठीक है, कल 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 देखेंगे भाई, ठीक है, कल देखेंगे।
नंबर कम आ रहे हैं तो भाई नंबर के लिए आपको मैंने एक सेशन दिया है कि आप मॉक टेस्ट और क्विज टेस्ट में कैसे नंबर इंक्रीज करेंगे। आप उन चार स्टेप पर काम कर लीजिए। अगर आप चार स्टेप पे काम कर लिया तो डेफिनेटली आपका स्कोर इम्प्रूव हो जाएगा। बस आपको काम करना होगा, काम करोगे तो डेफिनेटली होगा, अदरवाइज काम नहीं करोगे तो परेशानी। ठीक है, चलिए, तो I think आपको सब ज़्यादा जानकर ठीक। नंबर सिस्टम, हाँ नंबर सिस्टम भी करेंगे भाई, नंबर सिस्टम को सेपरेट नहीं करेंगे। नंबर सिस्टम को मैं जो इंटरनेट वाला सेशन होगा उसी में कराऊंगा। क्लियर, क्योंकि नंबर सिस्टम वैसे मैं एक क्वेश्चन मानता था, बट इस बार जुलाई में थोड़े से दो दो क्वेश्चन आ गए थे, कभी एक शिफ्ट नहीं आता, बट जो स्टार्टिंग की शिफ्ट थी उसमें दो दो क्वेश्चन। वैसे नंबर सिस्टम हर बार पढ़ती हैं और रिवीजन का पहला टॉपिक ही हमारा नंबर सिस्टम। ऐसा नहीं छोड़ देते, पढ़ते सारे टॉपिक हैं, लेकिन प्रायोरिटी उन्हें ज़्यादा देते हैं जिनका चांसेस ज़्यादा रहता है। क्लियर। रीजनिंग के सेक्शन, हाँ देखो जिन्होंने रीजनिंग और मैथ्स का सेशन नहीं लिया वो भी टेंशन है, मैथ्स और रीजनिंग का भी होगा, क्योंकि कल हमारा सॉफ्टवेयर फिर इंटरनेट, उसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग पर भी काम करेंगे। मतलब पूरा सेवेंटी फाइव, मैंने वहाँ रिवीजन बताया था तो स्टार्टिंग में ही बोला था कि आपका पूरा सेवेंटी फाइव मतलब सेवेंटी फाइव पूरा होगा, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी होगा, सब कुछ होगा। क्लियर। तो सेशन अच्छा लगा I think, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ लाइक की मतलब जो बढ़ते जा रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि आपको सेशन अच्छा लगा है। क्लियर। तो सुबह जो मैंने आज मॉक टेस्ट दिया था उसका सॉल्यूशन हम सुबह करेंगे और आने वाले नेक्स्ट डे में हमें अगला मॉक टेस्ट मिल जाएगा। क्लियर। और बाकी जो भी आपको डाउट है तो आप बस काम करते रहिए, एनालिसिस करोगे चीज़ें ज़्यादा बेहतर होगी, अदरवाइज थोड़ा सा फंसने के चांसेस रहेंगे। और क्वेश्चन ना आए तो छोड़ दो भाई, सात से आठ क्वेश्चन ही ऐसे निकलेंगे जो आपसे नहीं बनेंगे पूरे पेपर में, और सारे क्वेश्चन आप टच करते हुए जाओगे, यानी आंसर लगाते हुए जाओगे। चलिए तो फिर लेते हैं आप लोगों से विदा और मिलेंगे कल नए सेशन में। शुक्रिया। और सुबह भी आना, सात बजे सेशन लूँगा, तो जिन्होंने ज्वाइन किया है ना उनके लिए होगा। क्लियर, सबके लिए, पब्लिक के लिए नहीं है। तो मॉक टेस्ट सेवन का हम सॉल्यूशन करेंगे मॉर्निंग में सेवन। क्लियर। राधे राधे।